Delhi Bytes में आप सबका स्वागत है। Welcome to Delhi Bytes all of you once again. Today is day five of the seven day session, जहां पर Delhi Bytes जो एक टीचर्स डे वीक सेलिब्रेट कर रहा है। जैसा कि मैंने आप सभी लोगों को शुरुआत में एक्सप्लेन किया, टीचर्स डे वीक में इसके पहले हम लोग D U B Ed, B H U B Ed, R I B Ed, I P B Ed के रिगार्डिंग चर्चा कर चुके हैं। आज हम JMI B.Ed के रिगार्डिंग चर्चा कर रहे हैं। जो भी कैंडिडेट्स ऐसे हैं फ्यूचर में जो इस सेशन वगैरह को बाद में यूट्यूब वगैरह पर देख रहे हैं, तो Delhi Bytes के सभी कमेंट में या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह का लिंक दिया रहता है, आप उससे जुड़ सकते हैं। उन लिंक उन ग्रुप्स में भी इन सेशंस को ज्वाइन करने का लिंक कुछ देर के लिए श्योरली सेंड किया जाता है। तो जहां पर आप फर्दर जो भी टीचिंग जॉब्स हैं या फिर बी B.Ed entrance exam है, इन सबसे रिलेटेड कोई भी आपको डाउट और क्वेरी रहेगा तो आप श्योरली ज्वाइन करके डायरेक्टली वन टू वन वे में डिस्कस करके सॉर्ट आउट कर पाएंगे। तो आज हम चर्चा करेंगे JMI B.Ed के रिगार्डिंग। देखो, JMI B.Ed पर आने से पहले कुछ बातें जो सभी कैंडिडेट्स को ध्यान में रखना चाहिए। देखो यार, पहले भी मैं कई बार आप लोगों से कई सेशंस में कह चुका हूं कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम किस तरह के प्रॉब्लम को सुलझा रहे हैं। और ये भी चीज़ ध्यान देना कि निगेटिविटी का ना अपने आप एक अलग तरह का टेम्परामेंट होता है। निगेटिविटी का क्या टेम्परामेंट होता है ना कि हमारा अटेंशन बाय डिफॉल्ट उसी पर जाता है, ठीक है, बाय डिफॉल्ट उसी पर जाता है। कहने का मतलब है कि अगर मैं सात दिन लगातार मेहनत करके बच्चों के लिए तीन तीन घंटे बैठकर रोज उनका डाउट क्वेरी सॉल्व करके एक्सप्लेन भी कर दें और सडनली तुमसे कोई कह देगा आके, उसके पीछे भी तो उन लोगों का कोई मोटो ही होगा, उसके पीछे भी तो उन लोगों का कोई प्रॉफिट भी होगा, तो लगेगा हाँ सही कह रहा है। फॉर एग्जाम्पल, कहीं पर जा रहे हो, कोई कुछ कॉमेंट कर देगा, अरे मैंने तो ज्वाइन किया तो मुझे तो अच्छा नहीं लगा, तो हमारा ऑटोमेटिक अटेंशन उस बात पर जाता है, ठीक है। इसी तरह बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो खुद से जाके Delhi Bytes के ऐप में प्रीवियस ईयर पेपर भी खुद से जाके फ्री ऑफ कॉस्ट जो अवेलेबल है वो डाउनलोड नहीं कर पाते हैं। आप जाके गूगल के प्ले स्टोर में लिटरली लोगों का फीडबैक देखिएगा, लिटरली, ठीक है, लिटरली लोगों का फीडबैक देखिएगा, it is a scam, there is no previous year paper available. लेकिन जब तुम जेन्युइनली जाके ठीक से देखोगे तुमको दिखाई देगा कि वो कहां पर अवेलेबल है। कहने का मेरा मतलब क्या है कि देखिए, हमेशा इस चीज से बचिएगा कि do not get swayed away by the public opinion. अभी I guess दो दिन पहले ही सेशन था आप लोगों के साथ, जहां पर किसी को मैंने बोला था कि RIE B.Ed का रिजल्ट दो से तीन दिन में आ जाएगा। आप देखिए आज तीसरा दिन है एग्जैक्ट, कल दूसरा, आज तीसरा दिन है, मॉर्निंग में ही RIE B.Ed Ajmer का रिजल्ट आ गया, ठीक है। तो लेकिन लेकिन कहने का मतलब है कि कोई बात आपको बताया जा रहा है पहले भी, तो उसको भी आप कैच कर पाओगे कि नहीं। आदमी अपने आदत से भी बहुत ज्यादा मजबूर रहता है। आप लोगों के सामने ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव के कैंडिडेट्स तो अभी बहुत नए होंगे, I guess दो दिन पहले ही मैंने भी बोला था, ये दो दिन बाद आएगा ना, आज ही मॉर्निंग में उन कैंडिडेट्स का जो भी पेंडिंग कैंडिडेट्स वगैरह थे उनका रिजल्ट आ गया। तो कहने का मतलब है कि जो चीजें इतनी प्रिडिक्टेबल है ना, वहां पर डिसीजन भी आप उसी हिसाब से ले सकते हो। जैसे कल किसी ने मेरे को बोला कि आ, कल किसी ने बोला मेरे को बोला कि सर आईपी में तो CUET से भी सुने एडमिशन होता है, कुछ सीटें बच जाती हैं। तो अब कैंडिडेट के हिसाब से तो उसको लग रहा है कि ये सही सवाल है, लेकिन ये सवाल एट दिस मोमेंट ये पूरे सेशन को डीरेल करने के लिए पर्याप्त है, क्योंकि बाकी के लोगों को लगेगा अच्छा ठीक है वो तो फिर देने का ही जरूरत नहीं है, क्योंकि तुम्हारा लॉजिक उसमें लॉन्ग रन में काम नहीं करेगा कि अभी वो अच्छे कॉलेज में थोड़ी ना बचा है, और जो खराब कॉलेज है वहां तुम पैसा दे के ऐसे ही चले जाओ, तुम कोई पेपर मत दो, तुम केवल 1 लाख रुपए लेके चले जाओ भाई, तुम्हें गोद में बैठा लेंगे वो, तो ये भी बोलेंगे कल से कॉलेज मत आना। तो देखिए छोटे छोटे कैलकुलेशन होते ध्यान रखना होता है। ध्यान क्यों रखना होता है? क्योंकि जो व्यक्ति इस तरह की बात शेयर करता है उसे खुद भी आइडिया नहीं होता है कि कोई चीज आपने रैंडमली ग्रैप्स किया तो कहां से आ रहा है। दूसरा चीज, बाकी के लोगों को भी सुनकर ना शॉर्टकट्स पर हम ज्यादा जाते हैं। चाहे मैं कितना भी किसी कैंडिडेट को बोल दूं कि ठीक तरीके से डिग्री लीजिए, ठीक तरीके से डिग्री नहीं लोगे तो फ्यूचर में दिक्कत होगा। अगेन अगेन होता क्या है, बहुत से ऐसे ही बच्चे होते हैं, एटलीस्ट मैं सभी कैंडिडेट्स को ऐसा कहता हूं कि देखो यार डीप डाउन ना तुम्हारी अंतरात्मा को ये बात बहुत क्लियर कट तरीके से पता रहता है कि तुम क्या पढ़ के आए हो, तुमने क्या प्रिपेयर किया है, ठीक है। तुम्हारी अंतरात्मा को बहुत अच्छे से पता होता है कि तुम क्या पढ़े हो और तुम्हारा एग्जाम में किस तरह का परफॉर्मेंस हो सकता है। डीप डाउन तुम्हारे दिल को बहुत अच्छे से पता होता है और कैसा तुम्हारा प्रिपरेशन है। तो मैं स्टूडेंट्स को हमेशा ही कहता हूं, किसी भी पेपर में जाने से पहले या पेपर देने के बाद, तो पेपर दे के आते ही ना तुम एटलीस्ट अपने आप को तुरंत मन में रिजेक्ट मत कर लेना, क्योंकि अंतरात्मा से तुमको पता रहता है कि अभी मैंने कुछ किया नहीं है, मेरा होने से रहा। क्योंकि पता है जब आप पहले ही मन में रिजेक्ट कर लेते हो, और ये मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं कि तुमको जबरदस्ती अपने आप को मन में रिजेक्ट नहीं करना है, क्योंकि अभिलाष सर ने बोला था कि खुद को तो मन में रिजेक्ट नहीं करना है, और 200 में कट ऑफ गया था 180 और मेरे आ रहे थे केवल 80 नंबर, तब भी मैं कह रहा हूं खुद को मन में रिजेक्ट नहीं करना है। अब अगर 200 में कट ऑफ 180 गया है या 180 जाता है और तुम्हारे सिर्फ 80 मार्क्स आ रहे हैं, तो तुमको पेपर देने के बाद पता रहता है कि तुम्हारा 80-90 से ज़्यादा नहीं आएगा, तो इन दैट केस तो आप रिजेक्ट ही करोगे अपने आप को। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं कि तुम्हारा प्रिपरेशन लेवल ऐसा होना चाहिए कि तुम्हारा अगर फेल भी हो रहे हो तो 150 नंबर से हो, 160 नंबर से हो, 165 नंबर से हो, एटलीस्ट एटलीस्ट कि जब तुम पेपर दे के आओगे ना तुम्हारा उतना नंबर बनेगा तो तुम वाकई में वापस पेपर उठा के फिर देखोगे कि यार मैंने क्या अटेम्प्ट किया, क्या मिस्टेक हो गया, यार आंसर की कब आया। जिन बच्चों का मैंने देखा है नंबर भी बहुत खराब रहता है ना, उनका आंसर की भी आके चला जाता है, उनको पता नहीं चलता है पेपर में क्या हुआ, नहीं पता चलता है। तो ये चीज आप देखिएगा कि ये जो रास्ता है ना वो यहीं से जा रहा है। Be very careful what you are fishing for, be very careful. And जितने भी पब्लिक के फीडबैक होते हैं, कोई स्टूडेंट का फीडबैक होता है, कुछ होता है, पता है आपका खुद का एक्सपीरियंस ही बस मायने रखता है, ठीक है। Never ever get swayed by that public opinion. And also ये चीज भी ध्यान रखिएगा कि ये एक टेम्परामेंट होता है जो आपको डेवलप करना होता है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट हम सब एक निगेटिविटी की तरफ अट्रैक्ट रहते हैं। जैसे कल किसी ने मेरे को बोला कि घर वाले कह रहे हैं कि हॉस्टल का खाना जो है सही नहीं रहेगा। हमने कहा आप आर आई के हॉस्टल में गए हो? उन्होंने कहा नहीं। पेरेंट्स गए हैं? नहीं, मैं भी नहीं गया हूँ। हम लोग कैसे कमेंट कर रहे हैं? मतलब कहने का मतलब कि don't go by those common opinions. There are lot of hostel जो बहुत अच्छा फूड प्रोवाइड करते हैं, बहुत अच्छा जो है सैनिटाइजेशन वगैरह सब कुछ प्रोवाइड करते हैं, बहुत अच्छा आपको जो है एकोमोडेशन वगैरह सारा कुछ बहुत अच्छा रहता है, बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं। जब आप अच्छे जगह जाओगे तब तो आप अच्छा चीज एक्सपीरियंस करोगे, ठीक है। जब आप अच्छे जगह जाओगे तब आप अच्छे जगह अच्छा चीज एक्सपीरियंस करोगे, ठीक है। आपको ये चीज पता होना चाहिए। नॉर्मल यार, नॉर्मल किसी होटल में जाते हो तुम, किसी फाइव स्टार होटल में चेक इन करो और तुम किसी one star two star hotel में चेक इन करो, तुमको डिफरेंस फील हो जाएगा। इनफैक्ट इनफैक्ट ऐसा हो सकता है कि तुम किसी फाइव स्टार होटल में चेक इन कर रहे हो ना, तो चेक इन में लोग बहुत टाइम लगाते हैं, और नॉर्मल किसी two star three star hotel में जाओगे ना, सीधे आईडी कार्ड दो, जेरॉक्स दो और अंदर चले जाओ। और किसी फाइव स्टार में जाओगे तो बहुत लंबा चेक इन का प्रोसीजर रहता है, लेकिन हाँ फिर चेकआउट में भी बहुत इज्जत से आपसे बिहेव करते हैं, हेलो सर आप कितने बजे लीव करेंगे, और नॉर्मली होता है भैया आपका टाइम हो गया है खाली कर दीजिए। तो देखो यार, ये डिपेंड करता है कि सेम काम के लिए तुम्हारा एक्सपीरियंस कैसा है, ठीक है। और आपको किसी भी ओपिनियन के हिसाब से नहीं जाना, आप कोशिश करिए कि हम इस हिसाब से डेवलप करें कि आप सेल्फ डिसीजन लेने के लायक हो। अगर सेल्फ डिसीजन लेने लायक नहीं रहोगे तो मैं कितना भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझा दूंगा, कितना भी Syllabus समझा दूंगा, कितना भी पेपर स्ट्रक्चर समझा दूंगा, कितना भी कह दूंगा कि कैसे पढ़ लो, ये तुमको इस तरीके से कर लेना चाहिए, तुमको इस तरीके से कर लेना चाहिए, अंत में होगा क्या, जब आप सेल्फ से डिसीजन नहीं लेते रहोगे, सर मेरा रिजल्ट देख के बता देंगे क्या मैं एलिजिबल हूँ, सर ये मेरा रिजल्ट देख के बता देंगे क्या मेरा कितना नंबर आ रहा है, सर कुछ आप कह सकते हैं क्या प्रोबेबिलिटी कितना है कि मैं सेलेक्ट हो जाऊंगा कि नहीं होऊंगा, सर पेपर कैसा रहेगा, सर कितना कट ऑफ जाता है। थोड़ा सा भी कॉमन सेंस यूज करोगे तो अपने अंतरात्मा से पूछ के देखो, खुद से पूछ के देखो, तुमको पता रहेगा क्या लेट से आज का सेशन हमारा JMI के रिगार्डिंग ही है, क्या ये कोई ज़रूरी है कि आज अगर मैं JMI B.Ed. 2025 के रिगार्डिंग बात कर रहा हूँ, जो पेपर स्ट्रक्चर मैं बताऊंगा वो वही फॉलो करेंगे? कल को जामिया भी कह दे कि हम अपने यहाँ एडमिशन अपना पेपर खुद से नहीं कराएंगे और हम CUET से ही एडमिशन लेंगे, कल को जामिया कह सकता है ये बात, अगर कल को कह दे तो। तो है क्या ना कि आपको हर परिस्थिति के लिए प्रिपेयर्ड रहना है। कल को जामिया अपने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कुछ चेंज कर दे तो ठीक है। तो आप ये चीज समझिए कि आ, हम जब जा रहे तो हम सेल्फ डिसीजन लेने लायक रहें, ऐसा ना रहे कि अच्छा उन्होंने कुछ चेंज कर दिया लास्ट मोमेंट में तुम्हारी हालत खराब हो रही है। कल को जामिया कह दे कि हम पेपर ऑनलाइन करवाएंगे तो तो क्या तुम इक्वली ऑनलाइन कंपेटेबल हो? और देखिए ये बातें इसलिए भी इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि हम यहाँ पर Teacher Education के सेशन के रिगार्डिंग बैठे हैं। मतलब तुम समझ रहे हो, जिस एग्जाम हॉल में तुम किसी एग्जामिनर से कुछ पूछ रहे हो ये उम्मीद करके कि वो टीचर है, अगर आप B.Ed की डिग्री लेने आते हो तो हार्डली साल दो साल में आप भी उसी जगह पर रहोगे। तो बेहतर है कि वो एक्सपीरियंस, वो एक्सपोजर, वो एनलाइटनमेंट, ठीक है, वो चीज़ आपके अंदर पहले से थोड़ा सा मतलब आते रहे, ठीक है, थोड़ा सा देखते रहिए कि हमको सेल्फ से कैसे रीड करना है, कैसे सारा कुछ करना है, क्योंकि you can't be sure कल JMI अपना Eligibility चेंज कर दे, पेपर स्ट्रक्चर चेंज कर दे, पेपर ऑनलाइन कराएगा, ऑफलाइन कराएगा। आप हर सिचुएशन और सर्कमस्टांसेस के लिए प्रिपेयर्ड रहिए। और पता है प्रिपेयर्ड कब रहोगे? जब तुमको पता रहेगा कि ऐसा हो सकता है, जब तुमको पता रहेगा कि ऐसा भी हो सकता है, तब आप उसके लिए ज्यादा प्रिपेयर्ड रहोगे। बाकी का जो जैसा चल रहा है वैसा करते रहिए। आप लोगों को पता होना चाहिए, अक्सर आप देखोगे कि यूट्यूब, यूट्यूब पर इस पर भी माहौल बना रहता है कि पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद B.Ed अब एक साल का होगा, B.Ed अब एक साल का होगा। 2020 में न्यू एजुकेशन पॉलिसी आया था और 2024 का एग्जाम हो चुका है, तो टेक्निकली जब 2025 में पेपर होगा तो 5 साल हो जाएगा। आप जाके पूरा यूट्यूब खंगाल लीजिएगा, 2 साल 3 साल भी मेरे पुराने वीडियोस होंगे जहां मैंने बोला कि ये एक साल वाला B.Ed अभी तुरंत इंप्लीमेंट नहीं होगा। जो बच्चे पोस्ट ग्रेजुएशन कर भी लिए, शायद, शायद 2025 से वो शुरू होता हुआ देखने के लिए मिले। उसके बाद भी कई पीजी वाले बच्चे पूछते हैं कि सर अगले साल से B.Ed एक साल का हो जाएगा तो मैं किसी और सब्जेक्ट से भी पीजी कर लूं क्या, या मैं कुछ और प्लान भी बना लूं क्या? यार हो जाएगा, हो तो पिछले 4 साल से जाना चाहिए था, क्या पता एक साल और एक्सटेंड कर दें। तो करियर में जब आप प्लान बनाते हो ना, तो जितना ज्यादा आपके पास इंफॉर्मेशन रहेगा उतना ज्यादा आपको क्लैरिटी रहेगा। क्योंकि अगर तुमको क्लैरिटी ऑफ माइंड है ना, तो ये मैटर ही नहीं करता है कि तुम पढ़ने में बहुत अच्छे हो कि नहीं हो, कि टॉपर तुम बहुत अच्छे हो कि नहीं हो। क्योंकि पता है जब भी आप जॉब में फील्ड में जाओगे या फिर आप, अ, असली जिंदगी में उतरोगे, असल जीवन में जब आप उतरोगे ना, तो आपका जो एक्सपीरियंस है, जो आपका दुनियादारी को लेकर समझ है, और उसमें आपका एडुकेशन एड ऑन करता है कि क्या चीज प्रैक्टिकली पॉसिबल है, क्या चीज प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है, ठीक है, तब आपका एडुकेशन काम आता है। अदरवाइज होगा क्या, वहां से भी निकलोगे, कॉलेज वाले तुमको समझा देंगे ये असाइनमेंट करके लाइए, ये करके लाइए, वो करके लाइए, कल आपको इससे जॉब मिलेगा, वो मिलेगा। और कॉलेज वाले से बोल दो कि गारंटी है तो पीछे हट जाएंगे, ठीक है, पूछ लोग इतना डंडा रोज क्यों कर रहे हैं। मतलब B.Ed एक प्रोफेशनल कोर्स है, तो हमको ये भी तो क्लैरिटी होनी चाहिए कि क्या जो मैं डिग्री ले रहा हूं वो मुझे जॉब के रास्ते पर ले जाएगा। और ध्यान दीजिएगा, आप कोई भी बच्चा, कोई भी बच्चा, चाहे तुम डीयू का प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे तुम regional institute of education NCERT का B.Ed का प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे BHU, चाहे आईपी, अ, अ, चाहे जामिया, कोई भी इंस्टीट्यूट 90% केस में आपको जॉब प्रोवाइड नहीं कराएगा। 90% केस में, ध्यान दीजिएगा, 90% केसेस में इंस्टीट्यूट्स आपको जॉब नहीं प्रोवाइड करेंगे। RIE B.Ed की बात थोड़ा सा थोड़, थोड़ी देर के लिए अलग कर दें तो थोड़ा सा मसला अलग हो सकता है।
नाइन्टी परसेंट इंस्टीट्यूट्स आपको जॉब नहीं प्रोवाइड करते हैं, वो उनके पास प्लेसमेंट सेल वगैरह उतना एक्टिव नहीं है, और B.Ed वगैरह में जॉब वगैरह रेफरेंस से मिलते हैं। B.Ed एक ऐसा डिग्री नहीं है कि जो IT sector का कंपनी हो जहां पर टीसीएस वाले आए हैं, दो सौ टेक्निकल लीड की जरूरत है और बस बीटेक की डिग्री है, उन्होंने दो सौ बच्चों को रिक्रूट कर लिया। टीचिंग में ऐसा इसलिए नहीं होता है, किसी भी स्कूल में जाओगे वो स्कूल चाहे नया भी क्यों ना खुला हो, हिस्ट्री के दो ही तीन टीचर चाहिए, पॉलिटी के दो ही तीन टीचर चाहिए, साइंस के दो ही तीन टीचर चाहिए, मैथ के दो ही तीन टीचर चाहिए। तो जितने सारे B.Ed के कॉलेज हैं उसमें उससे ज़्यादा सीट है, तो ऑब्वियस सी बात है मैस रिक्रूटमेंट नहीं होता है। लेकिन हाँ, रेफरेंस के बेसिस पर जॉब आता है। तो आपको ये बात भी समझना होगा कि अच्छा, केवल एडमिशन ले लेने से ही बहुत सारे बच्चे होता है केवल डिग्री में एकदम डूब जाते हैं, तो उससे दो साल बाद निकलोगे तो फिर बेरोजगार रहोगे, क्योंकि फिर तुमको ये नहीं समझ में आ रहा है कि तुम डिग्री लेने जा रहे हो तो जॉब की रिक्वायरमेंट्स टोटली अलग हैं। लेकिन क्वेश्चन उठता है कि सर अगर जॉब का रिक्वायरमेंट टोटली अलग है तो क्या आ, आ, तो क्या हमें डिग्री की आवश्यकता नहीं है क्या? अगर जॉब का रिक्वायरमेंट टोटली अलग हो तो फिर डिग्री ले ही क्यों? ठीक है, अगर जॉब का रिक्वायरमेंट टोटली अलग हो तो डिग्री ले ही क्यों? यार मुझे लगता है इसका एक परफेक्ट एग्जांपल ये हो सकता है, तुम डिग्री इसलिए लो क्योंकि तुम चाहे गाड़ी कितना भी अच्छा ड्राइव करते हो, तुम्हारे पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए। तुम कितना भी अच्छा गाड़ी ड्राइव करते हो, हो सकता है कि पिछले दस साल में कभी तुमको पुलिस वालों ने रोक के चालान ना काटा हो, कभी भी। हो सकता है पिछले दस साल से मैं कार चलाता हूं, कभी किसी ने जो हाथ दिखा के रोका ना हो, लेकिन फिर भी ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए मेरे पास, क्योंकि तुमको नहीं भी चलाने आता रहेगा तो ड्राइविंग लाइसेंस एक पल को आपको सत्यापित करता है। ठीक है, आपको एक तरह से कह लीजिए कि लीगल प्रोटेक्शन देता है, आपको सिस्टम में ले आता है। वैसे ही डिग्री का भी वही सब काम है, लेकिन at the end of the day drive तो तुम्हारा भाई ड्राइविंग के स्किल पर ही आएगा। तो सेम चीज किसी भी फील्ड में डिग्री ले रहे हो, मेडिकल, इंजीनियरिंग, Teacher Education, सभी जगह पर ये बात लागू होती है। और Teacher Education का फील्ड तो गवर्नमेंट और डाइवर्सिफाई कर रही है, इसमें आने वाले समय में स्कोप और बढ़ने वाला है, क्योंकि इंडिया में एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स काफ़ी बढ़ रहे हैं। इंडिया एक डेवलपिंग नेशन है और एजुकेशन हमारे कंट्री में पीछे नहीं, काफ़ी पीछे है। ठीक है, बजट का भी सिक्स परसेंट खर्च होना चाहिए, तीन साढ़े तीन परसेंट में सरकार डूब जाती है, उससे ज़्यादा नहीं खर्च हो पाता है। तो कहने का मतलब कि एम्पल अमाउंट ऑफ अपॉर्चुनिटी और स्कोप आने वाले समय में है, और यही रीजन है कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में इस Teacher Education के कोर्स को बहुत और डाइवर्सिफाई किया गया है कि जो बच्चा क्लास ट्वेल्थ पास है उसके लिए चार साल वाला इंटीग्रेटेड B.Ed होगा, जो बच्चा ग्रेजुएशन करके आ रहा है उसके लिए दो साल वाला B.Ed होगा, जो बच्चा पोस्ट ग्रेजुएशन करके आ रहा है उसके लिए एक साल वाला B.Ed होगा। अगर सरकार को ये सारी चीजें रोकनी होती तो इतना और सारा ऑप्शन नहीं क्रिएट करता। ठीक है, ये सारे ऑप्शन ही क्रिएट इसलिए किए जा रहे हैं ताकि और ज्यादा कैंडिडेट्स को इसमें लिया जा सके और ज्यादा कैंडिडेट्स को ठीक से परस्यू करें। लेकिन प्रॉब्लम तो ये होती है ना कि आप सिर्फ इसको डिग्री के नजरिए से देख रहे हो, ठीक है, प्रॉब्लम बस वहां पर आ रही है, तो वो जो मेन विजन है वो एट टाइम्स मिस हो जाता है। एंड अगेन खुद से अगर आप न्यू एजुकेशन पॉलिसी नहीं पढ़ोगे तो यूट्यूब पर देखोगे तो जाके भर भर के देखिएगा, लिखा होगा इस साल से B.Ed हो जाएगा बंद, इस साल से B.Ed हो जाएगा बंद, क्या B.Ed बंद हो जाएगा? आप सब लोगों ने देखा होगा इस तरह के बहुत सारे यूट्यूब यूट्यूब पर बनाता है कि इस साल से B.Ed बंद हो जाएगा। मतलब, मतलब ऐसा है कि जो लोग बता रहे हैं उन लोगों ने खुद भी कभी न्यू एजुकेशन पॉलिसी खोल के पढ़ा नहीं है। एंड I still remember कि आज से दो साल पहले की बात है, यस ऑलमोस्ट, मैंने पहली बार बोला था कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, न्यू एजुकेशन पॉलिसी में ये लिखा है वो लिखा है, भर भर के गालियां दिया था लोगों ने, भर भर के। अब धीरे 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 एक तबका ऐसा जिसको थोड़ा सा क्लैरिटी मिल रही है कि क्या हो रहा है। हम कह रहे हैं यार तुम खुद क्यों नहीं रीड कर ले रहे हो। It is poor people who always rely on screen, ठीक है, जिनको कोई हमेशा कोई आके बताएगा, गरीब आदमी, गरीब मानसिकता जो होती है कि लेबर मजदूर, कि जिसको आके कोई गाइड करेगा तभी करेगा। Rich people have libraries and when you have library you have the tendency to read it yourself. तो जब आप वो चीज़ देखोगे तो आपको पता चलेगा कि यार एनईपी में तो ऐसा कुछ लिखा ही नहीं हुआ है, क्योंकि अगर बंद हो रहा होता तो क्यों नहीं पिछले साल ही बंद हो जाना चाहिए था, इस साल क्यों नहीं बंद हो रहा है, और सभी कॉलेजेस एडमिशन क्यों ले रहे हैं। तो ये चीज़ आप समझिए कि जब इसमें समझ रहे हो, ट्वेल्थ के बाद और भी बच्चों को लाया जा रहा है, ग्रेजुएशन के बाद और बच्चों को लाया जा रहा है, पीजी के बाद और बच्चों को लाया जा रहा है। तो कहने का मतलब है कि पोर्टफोलियो उसका और डाइवर्सिफाई किया जा रहा है, तो अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा आने वाली है। लेकिन हाँ, बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी का मतलब ये नहीं होता कि तुम हार्नेस कर लोगे, ठीक है। वो क्या है कि बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी का मतलब ये नहीं है कि तुम ग्रैब कर लोगे, क्योंकि आप ये सोचोगे अच्छा कोई वहां से कोई जॉब आएगा तो मुझे ग्रैब करना है। आप हमेशा इस हिसाब से रेडी रहिएगा पढ़ाई करते समय, कभी भी पढ़ाई करते समय इस हिसाब से रेडी रहिएगा कि मेरे को गवर्नमेंट जॉब मिलता है तो भी ठीक, प्राइवेट जॉब मिलता है तो भी ठीक, और दोनों नहीं मिलता है तो भी ठीक। तभी आपके पास ऐसा होगा कि आपको दोनों तीनों भी मिलेगा, आपको इस बात से फर्क नहीं पड़ेगा। और आप इस हिसाब से डेवलप करिएगा कि हाँ आप पे उस चीज़ का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट ना पड़े। और ये चीज़ करने के लिए आपको थोड़ा ज़रूरी ये है कि प्रिपरेशन का लेवल ठीक ठाक हम लोगों का होना चाहिए, एलिजिबिलिटी वगैरह का समझ पहले से होना चाहिए। क्योंकि देखो बहुत से ऐसे भी लोग होते हैं ग्रेजुएशन वगैरह में ऐसा डिग्री ले लेते हैं जिससे उनका एलिजिबिलिटी सेट नहीं बैठता है, लेकिन जबरदस्ती उसके बाद भी अड़े पड़े रहते हैं कि हमको B.Ed करना है, B.Ed करना है। अरे यार तुम्हारा एलिजिबिलिटी सेट नहीं बैठ रहा है, फ्यूचर में जो तमाम टीचिंग जॉब्स आएंगे वहाँ तुम एलिजिबल नहीं रहोगे। तो उन सब चीज़ों का भी समझ होना चाहिए। जैसा कि आज हमको JMI B.Ed के रिगार्डिंग बात करना है, तो जामिया इंडिया के वन ऑफ द अच्छे इंस्टीट्यूट्स में से है as far as B.Ed pursue करने की बात आती है। इंडिया का one of the oldest university भी है एंड एजुकेशन डिपार्टमेंट भी यहाँ का काफ़ी पुराना है।
आप देखोगे जामिया में भी एडमिशन से पहले, एडमिशन से पहले ही बोलते हैं कि सब्जेक्ट का ये ये कॉम्बिनेशन होना चाहिए। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी जामिया से थोड़ा पुराना है, आप देखोगे कि बीएचयू में आपको ये देखने के लिए मिलेगा कि बीएचयू वाले भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बोलते हैं कि ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आएगा तभी एडमिशन देंगे। तुम डीयू का फॉर्म फिल करो, डीयू वाले भी बोलते हैं कि ये ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन रहेगा तभी तुम DU B.Ed का फॉर्म फिल कर सकते हो। RIE B.Ed भी आप देखिएगा, RIE B.Ed में भी हंड्रेड परसेंट नहीं, लेकिन फिर भी वो लोग भी एक मिनिमम सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन, एक मिनिमम Eligibility क्राइटेरिया रखते हैं सब्जेक्ट को लेकर कि तभी आप फॉर्म फिल कर सकते हो। लेकिन देखा करो इंडिया में जितनी भी स्टेट यूनिवर्सिटीज हैं, चाहे तुम पूरा यूपी B.Ed का फॉर्म फिल कर रहे हो, चाहे तुम बिहार B.Ed का फॉर्म फिल कर रहे हो, ये लोग सिंपली बोलते हैं ग्रेजुएट हो तो फॉर्म फिल कर लो, क्योंकि बस किसी भी तरह तुम पैसा दे के एडमिशन लो उनके कॉलेजेस में, जितने भी स्टेट यूनिवर्सिटी वाले हैं। हम ये मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि स्टेट यूनिवर्सिटी में अच्छे कॉलेजेस नहीं है, बहुत सारे बहुत अच्छे अच्छे कॉलेजेस हैं, लेकिन आपको उसका डिफरेंस समझ में आना चाहिए कि यार हाँ ये बात तो मैंने कभी सोचा नहीं। और इसका, इसका इंपैक्ट जानते हो क्या है? अगर आज तुमको जामिया ये बोलता है कि ये सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन होना चाहिए, तो होगा क्या ना, कोई भी गलत बच्चे का एडमिशन B.Ed में नहीं होगा। गलत बच्चे का एडमिशन नहीं होगा मतलब कल को जब जॉब आएगी ना, तो तुम देखोगे कि जॉब में भी सेम Eligibility क्राइटेरिया मांग रहा है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वगैरह का, जो डीयू वाले, जामिया वाले, बीएचयू वाले तुमको एडमिशन से पहले ही कह रहे थे। ठीक है, एडमिशन से पहले ही कह रहे थे कि भाई पहले ही देख के B.Ed में एडमिशन देंगे। क्यों? क्योंकि अगर नहीं सेट बैठेगा तो तुमको B.Ed की डिग्री नहीं देंगे। तो सोचो वो लोग इस लेवल पर अपने आप को प्रीमियम बनाए हुए हैं कि भाई अगर तुम्हारा सब्जेक्ट नहीं सेट बैठ रहा तुमको एडमिशन नहीं देंगे। और तमाम, जैसे मान लो किसी का सब्जेक्ट सेट बैठ रहा है तो उसको भी तो B.Ed का ही डिग्री दे रहे हैं, आज जिसका नहीं सेट बैठ रहा है तो उसको दूसरी यूनिवर्सिटी B.Ed का डिग्री दे रही है, सिर्फ ये कह कि तुम ग्रेजुएट हो तो आ जाओ, क्योंकि वो एक लाख रुपए फी दे रहा है। तो भाई जब दोनों B.Ed का डिग्री दे ही रहे हैं, तो जब इंडिया की मेजर सेंट्रल यूनिवर्सिटीज अपने यहाँ सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन का कह लीजिए तामझाम फैलाई हुई हैं, तो बेवकूफ़ तो है नहीं। ये तो ऑब्वियस सी बात है कि ये जो इंडिया के तमाम जो प्रीमियम, प्रीमियर इंस्टीट्यूट्स हैं, इनके यहाँ ज़्यादा बेहतर टीचर और एडुकेटर्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। तो वो बेवकूफ़ तो है नहीं कि उन्होंने इस तरह का फैला रखा है, अपने यहाँ कर रखा है। ठीक है, तो आपको ये बात भी एट द सेम टाइम समझना होगा कि भाई यार कुछ तो इस बात में डिफरेंस होगा। ठीक है, तो इसीलिए Eligibility क्राइटेरिया वगैरह में सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वगैरह देखने के लिए मिलता है। थोड़ा सा JMI के मैं Eligibility वगैरह पर आ जाता हूँ और, अ, पेपर स्ट्रक्चर वगैरह पर आ जाता हूँ, उसके बाद जो है मैं आप लोगों के डाउट और क्वेरी पर आऊँगा। तो भाई देखो, JMI का जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है One of the oldest education department है JMI का। क्यों मैं कह रहा हूं, देखो यार, सिर्फ B.Ed नहीं करवाते हैं ये लोग, B.Ed nursery education, B.Ed special education, DElEd, MEd special education, MA education, PhD में, मतलब एजुकेशन में पीएचडी। तो देखोगे तरह तरह के एजुकेशन वाले कोर्सेज इनके पास अवेलेबल है। इससे ये भी पता चलता है कि डिपार्टमेंट वगैरह बहुत पुराना है। बहुत पुराना क्यों है? क्योंकि ये ऐसा नहीं होता कि एक दिन में सारा खुल जाता है, समय के साथ धीरे धीरे जो है इवॉल्व होता है और उसके बाद वो सारा कुछ ओपन होता है। ठीक है, तो JMI B.Ed के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पर आने से पहले आप सभी लोगों को ना ये स्कूल टीचिंग सब्जेक्ट जो बॉक्स में लिखा हुआ है ये आप देख लीजिए। ये टोटल सत्रह सब्जेक्ट हैं। ठीक है, सभी लोग देख लीजिए, मैं स्क्रीन रोका हुआ हूं, पॉज कर रखा है। सत्रह सब्जेक्ट हैं टोटल यहां पर। ध्यान देना, इन सत्रह सब्जेक्ट में से केवल और केवल कोई एक सब्जेक्ट ही तुम ले सकते हो। अब तुम देख लो कि वो कौन सा सब्जेक्ट है तुम्हें जो लेना है, जो तुम्हारे दिमाग में आ रहा है। अच्छा, और ऐसा भी नहीं है कि कोई सा भी सब्जेक्ट उठाया ले लिया। वो कौन सा सब्जेक्ट लेंगे वो अभी मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। इन मीन टाइम ये सेवनटीन सब्जेक्ट्स आप देख लीजिए। कोई भी ऐसा है जिसको स्क्रीन नहीं दिख रहा है तो अगर आपने मुझे पिन कर रखा है ना चैट में, तो प्लीज पिन पे से हटा दीजिए, आपको स्क्रीन दिखने लगेगा मेरा। तो देखो ये टोटल स्कूल टीचिंग सब्जेक्ट है। ठीक है, कॉमर्स को छोड़ दिया जाए तो कॉमर्स में किसी भी कैंडिडेट को कॉमर्स को एज अ टीचिंग सब्जेक्ट लेने के लिए पोस्ट ग्रेजुएट होना जरूरी है। कॉमर्स वाला बच्चा सिर्फ बीकॉम करके कॉमर्स को एज अ टीचिंग सब्जेक्ट नहीं चूज कर सकता है। ध्यान देना, मैंने ये नहीं बोला है कि कॉमर्स वाला बच्चा B.Ed के लिए एलिजिबल नहीं है। मैं बोल रहा हूं कॉमर्स वाला बच्चा अगर सिर्फ बीकॉम कर रखा है तो सिर्फ बीकॉम करके तुम कॉमर्स को एज अ टीचिंग सब्जेक्ट नहीं चूज कर सकते हो, उसके लिए एमकॉम होना चाहिए। खैर वापस से पॉइंट पर आ जाते हैं। आपने स्कूल टीचिंग सब्जेक्ट देख लिया होगा। देखो है क्या, सबसे पहली बात, आपके पास ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। अगर ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट मार्क्स नहीं है और वक्त के साथ समय रहते तुमने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया और पोस्ट ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट मार्क्स स्कोर हैं, तब भी तुम Jamia का फॉर्म फिल कर सकते हो। ठीक है, अदरवाइज नाइंटी परसेंट कैंडिडेट्स तो ग्रेजुएशन के बेसिस पर फिल करते हैं। तो मैं मान के चल रहा हूं कि आपकी ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट मार्क्स हैं। अगर नहीं है तो पोस्ट ग्रेजुएशन में फिफ्टी है तो भी चलेगा। पॉइंट वन, आपके पास बैचलर डिग्री होनी चाहिए स्कूल टीचिंग सब्जेक्ट में, जिसमें मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स स्कोर्ड हो, मतलब कि टोटल आपका ग्रेजुएशन में फिफ्टी परसेंट होना चाहिए। तो आपके पास बैचलर डिग्री होना चाहिए स्कूल टीचिंग सब्जेक्ट में with not less than fifty percent marks. School teaching subject क्या है पीछे देख लो कि बैचलर डिग्री होना चाहिए आपके पास उसमें।
मोटी मोटा बात यह कहा जा रहा है कि आपके पास ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स होना चाहिए। मोटी मोटा आपसे बात यह कहा जा रहा है, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है, the main school teaching subject in which the candidate is applying should have been studied in 2 years और 4 सेमेस्टर। जिनके यहाँ सेमेस्टर बेस्ड कोर्स होता है तो भैया उनका 4 सेमेस्टर, अदरवाइज इनका ईयर वाला होता है तो 2 ईयर्स का कोर्स। तो ये कहा जा रहा है आपसे कि ये जो पीछे 17 स्कूल टीचिंग सब्जेक्ट दिए हुए हैं, ये जो टोटल 17 स्कूल सब्जेक्ट तुम्हारे आगे दिया हुआ है, जो पूरा लिस्ट है 17 स्कूल सब्जेक्ट्स का, इसमें से जो भी सब्जेक्ट तुम चूज करोगे, ध्यान दीजिएगा, इसमें से जो भी सब्जेक्ट आप चूज करोगे उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को आपने अपने ग्रेजुएशन में मिनिमम 2 इयर्स का पढ़ रखा हो, न्यूनतम 2 साल का पढ़ रखा हो। कोई जरूरी नहीं है कि कंटिन्यूअसली फर्स्ट सेकेंड ईयर में पढ़ रखा हो, फर्स्ट सेमेस्टर में, फोर्थ सेमेस्टर में, फिफ्थ सेमेस्टर में, थर्ड सेमेस्टर में, कैसे भी करके टोटल 4 सेमेस्टर में आप पढ़ रखा हो या इन टोटल आपने 2 इयर्स में पढ़ रखा है, तो आप उस सब्जेक्ट से B.Ed करने के लिए एलिजिबल हो। ध्यान दीजिएगा, अगेन आई विल रिपीट, इस 17 सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट आप अपने माइंड में ले लो, देखो सॉर्टेड करो बात को, इस 17 सब्जेक्ट में से कोई एक सब्जेक्ट अपने दिमाग में तुम ले लो और चेक करो कि क्या उस सब्जेक्ट को मैंने अपने ग्रेजुएशन में एटलीस्ट 2 साल का पढ़ा है, या फिर अगर मेरे यहां सेमेस्टर बेस्ड कोर्स होता है तो क्या मैंने उसको 4 सेमेस्टर में पढ़ रखा है। अगर पढ़ रखा है तो हाँ, आप Jamia B.Ed के लिए एलिजिबल हो। अगर कोई भी ऐसा कैंडिडेट है जिसने ऑनर्स डिग्री ले रखा है, तो सिंपल सा क्लैरिटी एक अपने माइंड में सेट कर लीजिए, कोई भी ऐसा बच्चा है ना जिसने आप में से ऑनर्स डिग्री ले रखा है, यहां जो 17 सब्जेक्ट है, इन 17 सब्जेक्ट में से किसी भी एक सब्जेक्ट में, किसी भी एक सब्जेक्ट में आपको ऑनर्स डिग्री है तो आपको Jamia के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बहुत तामझाम में फंसने की जरूरत नहीं है। यहाँ 17 जो भी सब्जेक्ट मेंशन है, अगर आपके पास हिस्ट्री में ऑनर्स है, आपके पास इंग्लिश में ऑनर्स है, आपके पास अरबिक में है, आपके पास इकोनॉमिक्स में है, आपके पास केमिस्ट्री में है, आपके पास फिजिक्स में ऑनर्स डिग्री है, तो आप डायरेक्टली Jamia के B.Ed के लिए एलिजिबल हो। सिंपल सा बात है, ठीक है। और बी कॉम वाले कैंडिडेट्स को एम कॉम किया हुआ होना जरूरी है कॉमर्स पेडागॉजी को चूज करना। अच्छा, ऑल्सो देखो यहां लिखा है department will allot second teaching subject. ये यार इस वाले पर मत फोकस करो तुम अभी के लिए, ठीक है। एक बार जब तुम्हारा एडमिशन हो जाता है ना, तो डिपार्टमेंट तुमको एक सब्जेक्ट और एलोकेट करता है साथ में और टीचिंग के लिए, पढ़ने के लिए, तो वो आपका रिजल्ट देखेंगे कि 17 सब्जेक्ट में से एक तो तुम्हारा सब्जेक्ट वो हो गया जो तुमने 2 साल का पढ़ा है, तो वो तुम्हारा मेन टीचिंग सब्जेक्ट हो गया। दूसरा, इन 17 सब्जेक्ट में से कोई भी एक सब्जेक्ट किसी भी एक सेमेस्टर में पढ़े रहोगे तो वो तुमको एक सेकंड टीचिंग सब्जेक्ट के तौर पर एलोकेट करते हैं। वही बात इन्होंने यहाँ नीचे लिख रखा है, तो इसमें बहुत ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है। सिंपल सी बात क्या है, ये रहा स्कूल टीचिंग सब्जेक्ट, जो भी सब्जेक्ट आप चूज करोगे उसको मिनिमम 2 साल का आपने पढ़ रखा हो या 4 सेमेस्टर में आपने पढ़ रखा हो उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट को, तो आप उस सब्जेक्ट में एलिजिबल हो, और नहीं तो ऑनर्स डिग्री कर रखा है तो भी आप उस सब्जेक्ट में फॉर्म फिल करने के लिए JMI से B.Ed करने के लिए आप टोटली एलिजिबल हो। तो जिन भी कैंडिडेट्स को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से, Jamia B.Ed के रिलेटेड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से कोई भी डाउट और क्वेरी है, just raise your hand. JMI B.Ed से इसको हट कर कोई भी एलिजिबिलिटी, कोई भी और डाउट और क्वेरी होगा तो मैं आप लोगों से सेशन के एंड में बात कर लूंगा। बाकी का कोई भी ऐसे कैंडिडेट जिसको JMI B.Ed के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कोई डाउट और क्वेरी हो, जस्ट रेज योर हैंड, जिसको एलिजिबिलिटी समझ में नहीं आया या उसको अपने रिजल्ट को लेकर कोई भी दिक्कत हो, एनीवन? ठीक है, okay, yes Mohammad Asif, yes please बताइए। Switch on your mic Mohammad Asif, please switch on your mic.
Hello sir.
Ji Asif ji, very good evening, बताइए। हाँ
हेलो।
जी, गुड इवनिंग आसिफ, बताइए।
जी जी अ, मैं ये पूछना चाह रहा था कि मैथ में अ, जैसे कि मैथ में फिफ्टी परसेंट से नीचे है लेकिन फिजिक्स में फिफ्टी परसेंट से अबव मार्क्स हैं।
हम्म हम्म दो साल पढ़ रखा है आपने उसको।
तो लेकिन नहीं पढ़ाने जी पढ़ाने में इंटरेस्ट लेकिन मैथ्स में ज़्यादा आता है मुझे टेंथ तक में जो है।
सुनिए, आपका इंटरेस्ट मैटर नहीं कर रहा है, एलिजिबल है कि नहीं है ये देखना जरूरी है।
लेकिन एलिजिबल सर फिजिक्स है, मैथ नहीं है।
तो फिजिक्स से फॉर्म फिल करिए, ठीक है। इस बात से बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा कि आप मैथ्स के टीचिंग सब्जेक्ट को चूज कर रहे हो या फिर फिजिक्स के। जब एक बार B.Ed में एडमिशन हो जाता है तो उससे बहुत फर्क नहीं पड़ता है कि सब्जेक्ट कौन सा है आपका, ठीक है। ठीक है Asif, okay, then I will come to Ashish Kumar. Yes Ashish, then Aamir Azam.
Hello, good evening sir.
Good evening Aamir ji, बताइए।
Sir मेरा क्वेश्चन ये है कि Jamia का जो एंट्रेंस होता है तो उससे क्या सब्जेक्ट रिलेटेड भी क्वेश्चन आते हैं?
उस पर मैं आऊँगा, Syllabus पर मैं आऊँगा, ठीक है। एलिजिबिलिटी से रिलेटेड कोई डाउट होगा तो बताइएगा, ठीक है।
नहीं सर, ऐसे तो मेरा केमिस्ट्री ऑनर्स है सर,
हम्म,
तो इसमें तो हम एलिजिबल है ना?
हाँ यस, क्यों आपको देख के लग नहीं रहा है सुन के पूरी बात एलिजिबल है कि नहीं है?
नहीं सर, ऐसे सर आर आई के बारे में कुछ बातचीत करते हैं अगर।
फील आ रहा है ना सुन के कि एलिजिबल है? नहीं नहीं, सिर्फ will talking, will be talking about Jamia, ठीक है। आर आई का सेशन ओवर हो चुका है, ठीक है। कभी और किसी और सेशन में मैं बात करूंगा, आज सिर्फ फोकस पॉइंट Jamia हमारा, ठीक है आमिर।
सर नेक्स्ट सेशन कब?
देखिए आमिर, अनाउंस किया जाएगा बहुत जल्द तो, ठीक है।
आर आई आर आई से रिलेटेड।
या फिर सेशन के एंड में बात कर लीजिएगा आप, कुछ बहुत विशेष होगा तो।
ओके, thank you.
हाँ, एनीवन एल्स, किसी को Jamia से रिलेटेड कोई भी डाउट और क्वेरी एलिजिबिलिटी को लेकर, सिर्फ और सिर्फ एलिजिबिलिटी को लेकर, ठीक है। I will be moving forward, ठीक है। देखिए एलिजिबिलिटी के बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट जो फोकस पॉइंट आता है कि भाई पेपर ऊपर क्या होने वाला है, ठीक है।
Jamia में टोटल कितने सीट हैं? Jamia में इन टोटल केवल और केवल 200 सीट्स हैं, 200, सभी सत्रहों सब्जेक्ट का मिला के इन टोटल 200 सीट है, मात्र 200 सीट है टोटल, ठीक है। खैर, तो ये बात आपको क्लियर है कि जो भी बच्चा कॉमर्स वॉमर्स वाले हैं उनको मास्टर्स होना जरूरी है, इसके रिगार्डिंग आइडिया होना चाहिए। क्या कोई एज क्राइटेरिया होता है? नहीं, कोई एज क्राइटेरिया नहीं है। प्रीवियसली मैं एक्सप्लेन कर चुका हूं आप लोगों को। 99% केसेस में डिग्री लेने के लिए कोई एज क्राइटेरिया नहीं होता है, नौकरी करने के लिए एज क्राइटेरिया जरूर होता है। देखो, बहुत से ऐसी डिग्रीज होती हैं जहां पर एज क्राइटेरिया जरूर है, लेकिन एज फार एज B.Ed करना है तो वहां पर एज क्राइटेरिया नहीं होता है, ठीक है। B.Ed करने के लिए हमारे पास सिंपल सा कि मिनिमम एलिजिबिलिटी फुलफिल कर रहे हो तो 50 साल के भी हो, 20 साल के भी हो, तो आप बिल्कुल एलिजिबल हो, ठीक है। हाँ, जॉब करने के लिए आपको एज क्राइटेरिया देखने की जरूरत है। ऑल्सो, ऑल्सो कुछ दो चार कोर्सेज ऐसे होते हैं जहां पर एज क्राइटेरिया होता है, अदरवाइज कभी भी पढ़ाई करने के लिए ऐसा कोई एज क्राइटेरिया नहीं होता है। दूसरा, पेपर में क्या होता है, 85% एरिया जो है एमसीक्यू टाइप रिटन एग्जाम होता है, मतलब आपका पेपर होगा, एग्जाम होगा, एग्जाम सेंटर अलोकेट होगा, पेपर आएगा, एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन के में चार ऑप्शन आएंगे। टोटल वो पेपर 3 घंटे का होगा, 170 क्वेश्चन आएंगे, 170 मार्क्स का होगा। और अगर कोई भी अंधी तुक्का आप मारते हो तो पेपर में निगेटिव मार्किंग भी 1/4 निगेटिव है, 0.25 मार्क्स कट जाएंगे। और हाँ, Jamia अपने आप में फिलहाल एक इकलौता यूनिवर्सिटी है जो B.Ed में अभी इंटरव्यू ले रहा है। बहुत पहले दिल्ली यूनिवर्सिटी में होता था, दिल्ली यूनिवर्सिटी वालों ने बंद कर दिया, इंटरव्यू नहीं लेते हैं वो लोग, ठीक है। तो Jamia में अभी भी इंटरव्यू होता है। ऑल्सो एक चीज जो आप सभी लोगों को ध्यान रखना है, आपका सब्जेक्ट चाहे कोई सा भी हो, वो जो पीछे मैंने 17 सब्जेक्ट शो कर रखा था, वो जो पीछे मैंने आपको 17 सब्जेक्ट्स शो कर रखे थे, उन 17 सब्जेक्ट्स में से आपका कोई सा भी सब्जेक्ट हो, चाहे तुम्हारा पर्सियन क्यों ना हो, चाहे तुम्हारा उर्दू क्यों ना हो, चाहे तुम्हारा इंग्लिश क्यों ना हो, चाहे तुम्हारा कंप्यूटर साइंस क्यों ना हो, चाहे तुम्हारा केमिस्ट्री क्यों ना हो, फिजिक्स क्यों ना हो, हिस्ट्री क्यों ना हो, सभी कैंडिडेट्स ये पेपर स्ट्रक्चर देंगे। सबके लिए सेम पेपर होता है, सेम पेपर फॉलो होता है जो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। सभी कैंडिडेट्स को 170 क्वेश्चन आएगा, सभी कैंडिडेट से रीजनिंग के 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सभी कैंडिडेट से शिक्षण अभिरुचि टीचिंग एप्टीट्यूड से 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सभी कैंडिडेट से करंट अफेयर का 30 क्वेश्चन पूछा जाएगा, केवल करंट अफेयर नहीं रहता है, स्टैटिक जीके वगैरह भी रहता है। सभी कैंडिडेट से साइंस से 20 का क्वेश्चन पूछा जाएगा, सभी कैंडिडेट से सोशल साइंस का 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा, सभी कैंडिडेट से मैथ्स का 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा, सभी कैंडिडेट से लैंग्वेज का 20 क्वेश्चन पूछा जाएगा। और ध्यान देना, यहां लैंग्वेज का मतलब ना तो इंग्लिश है ना तो हिंदी है। ये लैंग्वेज में language as a teaching subject, language as a pedagogy का क्वेश्चन पूछते हैं कि लैंग्वेज को पढ़ाते समय क्या क्लास के डायनामिक्स होते हैं। तो वो वाले जब आप क्वेश्चंस देखोगे, पीवाईक्यू आप Delhi Bytes के ऐप से जाकर डाउनलोड कर सकते हो, जो आप लैंग्वेज वाला क्वेश्चन देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। वहां इंग्लिश का लैंग्वेज, हिंदी का लैंग्वेज नहीं पूछता है। लैंग्वेज को एज अ टीचिंग सब्जेक्ट के तौर पर कैसे ट्रीट करना चाहिए, उस तरह के क्वेश्चंस आपको वहां पर देखने के लिए मिलेंगे। तो JMI में टोटल 170 क्वेश्चन, चाहे आपका कोई सब्जेक्ट हो, सबको सेम पेपर देना है। और हाँ, यही रीजन है कि जो सोशल साइंस वाले बच्चे होते हैं या साइंस वाले बच्चे होते हैं जिन्होंने मैथ वैथ नहीं पढ़ रखा होता है, तो उनको दिक्कत होता है, क्योंकि 30 क्वेश्चन ये, मैथ का 20 क्वेश्चन ये, तो कुल तुम देख देख लो कि पेपर में तुमको 50 क्वेश्चन देखने के लिए मिल जाएगा ऐसा, जो तुमको मैथ और रीजनिंग से क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। 50 क्वेश्चन आपको देखने के लिए ऐसा मिल जाएगा, ठीक है। और टीचिंग एप्टीट्यूड, शिक्षण अभिरुचि से 30 क्वेश्चन। एंड हाँ, साइंस भी पूछता है, सोशल साइंस भी पूछता है, ठीक है। सभी सब्जेक्ट्स को ये लोग बराबर से ठीक ठाक तरीके से पूरा कवर करके पूछते हैं। तो यार यही रीजन है कि 90% जगहों पर कोई भी Jamia B.Ed वेड का लोग प्रिपरेशन भी नहीं कराते हैं। Delhi Bytes अपने आप में एक लौता प्लेटफॉर्म है जहां पर जामिया के डीएलएड का प्रिपरेशन होता है, जामिया के B.Ed का प्रिपरेशन होता है, या फिर डीयू के सभी पेपर कोड का, BHU के सभी पेपर कोड का। क्यों? क्योंकि यार मतलब इट्स नॉट अबाउट फी, मतलब बात समझिए, एक पेपर में अगर इतना सारा सब्जेक्ट पूछने लगेगा तो हमें तो सब पढ़ाना है, चाहे 20 नंबर का साइंस पूछे, चाहे 20 नंबर का सोशल साइंस पूछे, हमको तो पूरी सोशल साइंस पढ़ानी है, हमको तो पूरी साइंस पढ़ानी है, ठीक है। तो इस वजह से कैंडिडेट्स को भी समझना चाहिए कि तमाम ऐसा कुछ आप पहली बार पढ़ते हो। बहुत से ऐसे बच्चे होते हैं मैथ में, उनको लिख दे कि, कि three x plus five is equal to seven, तो एक्स की क्या वैल्यू है, वो कैलकुलेट नहीं कर पाते हैं। तो इन दैट केस आपको JMI B.Ed का प्रिपरेशन मतलब बहुत शिद्दत से और बहुत मेहनत से करना पड़ेगा, क्योंकि फिर इतना ईजी नहीं होगा आपके लिए क्वालिफाई करना। और ये बात सोशल साइंस के क्वेश्चन पर भी लागू होती है, साइंस के भी क्वेश्चन पर लागू होती है। और एक चीज़ आपको ये भी देखने के लिए मिलता है कि हाँ, फिर कट ऑफ वगैरह भी फिर उसी हिसाब से जाता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि 180 में कट ऑफ 170 जा रहा है, 160 जा रहा है, 110, 120 तक आप सही करते हो तो आपको सिलेक्शन हो जाएगा। खैर, now I will come to you people. Okay, तो जिनको भी कोई डाउट और query, just raise your hand, anything related to JMI B.Ed. Ji Ashish Kumar, yes please बताइए क्या दिक्कत है,
सर बोल रहा हूँ करके कि BHU का रिगार्डिंग अगर आप कोई सेशन है तो आप उसके बारे में थोड़ा जानकारी दे देते।
बताइए, बोलिए क्या दिक्कत है।
सर BHU के रिगार्डिंग आपसे बात करनी सर।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए, बताइए क्या दिक्कत है।
सर उसमें एंट्रांस करने के एंट्रांस प्रिपरेशन के लिए क्या अ, मतलब अ, क्या करना होगा? आई थिंक जैसे कि आपका जो सेशन है ऑनलाइन क्लास जी एंट्रांस मतलब सॉरी क्लास ज्वाइन करना मुझे।
प्रिपरेशन क्लास ज्वाइन करना है आपको। देखिए देखिए सुनिए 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 आशीष, मैं समझ गया। जो BHU का पेपर कोड है ना, same to same Delhi university का भी पेपर कोड है। तो वो जो DU के बैच का अनाउंसमेंट है ना, टेक्निकली वो BHU का भी प्रिपरेशन है, ठीक है।
Yes sir.
सेम पेपर कोड से एडमिशन होता है CUET के।
Okay sir.
ठीक है, और, अ, बी एच यू का अलग से भी डिटेल आपको देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है, फिलहाल के लिए आप ये ध्यान रखिए कि वो सेम पेपर कोड से एडमिशन होता है। ठीक है, चाहे डी यू का चाहे बी एच यू का। ठीक है, तो आप व्हाट्सएप हैंडलर को बोल दीजिएगा कि मेरे को बी एच यू के इस सब्जेक्ट में ज्वाइन करना है, जो भी वो पेमेंट कोड आपको सेंड करेंगे आप उसे पे करके ऐड कर दीजिएगा, आपको वो ऑटोमेटिकली बी एच यू वाले बैच में ले आके ऐड कर देंगे। ठीक है,
सर ए, एक चीज़ और पूछना है मुझे आ, मैंने बाय मिस्टेक मैंने जो बी एच यू का जो एंट्रेंस का प्रिपरेशन था सॉरी समथिंग क्या था उसमें गलती से मैंने अ, किसी और चीज़ में पेमेंट कर दिया है सर उसका क्लास का तो उसका क्या मतलब समथिंग कुछ हो सकता है क्या सर?
हम्म,
जैसे कि अ,
क्लास का पेमेंट आपने कहीं और कर दिया है?
हाँ सर जैसे कि आपका एक क्लास है एक सेकंड सर मैं बता रहा हूँ आपको just minute sir.
Delhi Bytes की कोई भी क्लास का पेमेंट Delhi Bytes के ऐप और website पे नहीं होता है।
Sir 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 CUET B Ed language mock test plus note का मैंने क्लास ले लिया हुआ था बट मुझे लेना था सोशल साइंस का।
हम्म,
जी तो उसका कैसे करना होगा सर? जी बाई मिस्टेक मुझसे हो गया सर।
आशीष, अगर आपसे बाय मिस्टेक हो गया है, आप मुझे शो कर सकते हैं कि आप ही ने परचेज किया और आपसे ऐसा हुआ, आप मुझे दिखा सकते हैं अभी?
सर कैसे सर?
आप शो करिए, आप स्क्रीन शेयर करके शो करिए, मैं यहाँ से ऑन कर रहा हूँ,
जस्ट मिनट सर।
शो करिए बस आप मेरे को। आप अपने ही बारे में बात कर रहे हैं?
यस सर मैं अपने बारे में बात कर रहा हूँ सर।
अच्छा,
मैंने अपने वाइफ के बारे में मैं सॉरी मैं अपनी वाइफ के बारे में बात कर रहा हूँ सर। मैंने उनका किया हुआ था बट उनसे बाय मिस्टेक किसी और चीज़ का मतलब हो गया मैं
हाँ जी, यही चीज़ मैं कह रहा हूँ, आप इस पे आते हैं तो ठीक रहता। देखिए मैं, देखिए आशीष सुनिए, मैं आपके बात से गेज कर पा रहा हूँ कि ये आपने नहीं लिया है। अब आप सोचिए कि देखिए मेरी सिंपल सी बात समझिए, देखिए अगर आप समझना चाहेंगे तो आप इस बात को समझ पाएंगे।
यस सर।
अगर पहला चीज़ तो Delhi Bytes का कोई भी क्लास Delhi Bytes के ऐप में भी नहीं होता, वेबसाइट में नहीं होता। आप व्हाट्सएप हैंडलर को पूछिएगा क्लासेस कैसे होती हैं, वो डिटेल भेजेंगी, ठीक है, उसको देखकर अकॉर्डिंगली ज्वाइन करना होता है। पॉइंट वन। पॉइंट टू, कोई भी बच्चा ऐसा है जो C U Q P zero five का ले लिया जाके C U Q P zero four के जगह। देखिए ये आशीष, ये आप कह रहे हैं ना कि मैंने गलती से ले लिया है, हम लोग नहीं मानेंगे कि आपने गलती से ले लिया है, क्योंकि हम मान नहीं सकते, हम उस पोजीशन में नहीं है। आपको बात समझना होगा, वो ऐसा नहीं कि वो आपने पेमेंट किया तो पैसा मेरे जेब में आ गया। देखिए जेब भी कोई है नहीं यहाँ पर कि मेरे जेब में वो पैसा आ गया है, ठीक है, वो बिल्कुल ऐसा नहीं है। अब वो सिंस आपने लैंग्वेज का जाके परचेज किया, आपने खुद परचेज किया होगा, खुद पेमेंट किया होगा लैंग्वेज का। देखिए होता क्या है, कोई भी बच्चा उसमें पेमेंट करता है ना तो वो उसका already server charge, app charge और दुनिया भर का लग जाता है। ये हमारे हाथ में नहीं है कि हम उसको चेंज कर दें। अगर आपने व्हाट्सएप हैंडलर को पेमेंट किया होता, कोई बच्चा मेरे बैच में ज्वाइंड होगा, वो अभी बोलेगा सब्जेक्ट चेंज करने के लिए, अभी कभी फ्लिप हो जाएगा। लेकिन अगर आपने ऐप में जाके खुद से कोई चीज़ परचेज किया है, क्योंकि सिंस आपने परचेज किया है तो आपने उसका मॉक टेस्ट ओपन कर दिया है, आपने उसका नोट्स ओपन कर दिया है। अब आप ये कह रहे हो कि सर उसको क्लोज कर दें, तो हम उसको क्लोज नहीं कर सकते हैं।
अब आप कह रहे हो कि हमको सोशल साइंस वाले में एडजस्ट कर दिया जाए उसी फी में, हम इस बात को कैसे माने कि आपको लैंग्वेज देना है और आपको सोशल साइंस नहीं देना है, या फिर आपको सोशल साइंस ही देना है। ठीक है, आप बात को समझिए मैं क्या कह रहा हूँ। जैसे मान लीजिए ऐसा भी तो हो सकता है कि आपको सोशल साइंस देना हो, आपकी वाइफ को लैंग्वेज देना हो, तो ठीक है, वो एडजस्ट करना पॉसिबल नहीं है। अगर होता तो मैं लिटरली करवा देता। ठीक है, मैं ज़्यादा से ज़्यादा ये कर सकता हूँ कि मैं ये करवा दूंगा कि जो भी इसका एग्जैक्ट कुछ तो जो भी एक्स्ट्रा सर्वर चार्ज वगैरह वो फाइव से सिक्स हंड्रेड रुपीज़ होता है, वो आप पे कर देंगे तो मैं एडजस्ट करवा दूंगा। ज़्यादा से ज़्यादा मैं ये कर सकता हूँ। ठीक है, क्योंकि अगर आपने उसको ओपन कर दिया है ना तो हम लोग क्लोज नहीं कर सकते हैं यार। कोई बच्चा जाके अगर परचेज करता है जो डेट मेंशनड है तो वो हम लोग नहीं कर सकते हैं। गूगल के प्ले स्टोर में गूगल की भी अपनी ऐप वैप की पॉलिसी होती है, ऐसा नहीं कि हम आपको हटा सकते हैं। ठीक है, बाकी मैं ये कर सकता हूँ, अगर आप प्रिपरेशन क्लासेस के लिए ज्वाइन करने के लिए आए थे तो आप व्हाट्सएप हैंडलर को मैसेज कर दीजिएगा, मैं श्योरली उस अमाउंट को प्रिपरेशन क्लासेस में एडजस्ट करवा सकता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा मैं ये कर सकता हूँ, इससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, क्योंकि वो पॉसिबल नहीं है मेरे एंड पर। I hope I am clear Ashish. Okay, I come to next candidate Prashant, Prashant Kumar.
Good evening sir, मैं ऑडिबल?
Good evening Prashant. हाँ यस यस प्लीज। हाँ,
सर मेरी दो क्वेरीज है। पहली क्वेरीज तो सर ये है कि जैसे कि सपोज that मैं Jamia B.Ed में या दिल्ली यूनिवर्सिटी किसी B.Ed में एडमिशन ले लेता हूँ, मैं एज ए हिंदी में भी एलिजिबल हूँ और इकोनॉमिक्स में भी, तो मैं आज के दिन किसी हिंदी से सपोज that मैं एडमिशन लेके B.Ed कंप्लीट कर लेता हूँ, लेकिन मैं कल के दिन इकोनॉमिक्स से मैं पोस्ट ग्रेजुएशन कर लेता हूँ, तो क्या मैं इन फ्यूचर इकोनॉमिक्स का टीचर बनने का अप्लाई कर सकता हूँ?
कोई दिक्कत नहीं है, बन सकते हैं, बन सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
और सर दूसरा क्वेरी।
देखिए एक सेकंड, एक सेकंड प्रशांत, B.Ed में किसी का क्या सब्जेक्ट है वो जॉब के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में कभी काउंट नहीं होता है।
हम्म।
आपका ग्रेजुएशन में क्या सब्जेक्ट है, आपका पोस्ट ग्रेजुएशन में क्या सब्जेक्ट है, जॉब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में वो काउंट होता है। ठीक है,
ओके सर। और सर मैं सेकंड क्वेश्चन ये था कि जैसे कि दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो वो आप- आपने कहा, आपने मैंने यूट्यूब पे देखा था दिल्ली यूनिवर्सिटी वाला आपका सेशन, तो आपने उसमें कहा था आप किसी एक सब्जेक्ट से एक पैथोलॉजी से आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जैसे कि मैंने जीरो फोर का भी पेपर दिया, जीरो फाइव का भी पेपर दिया, और मेरे और मेरे को मतलब लगभग एवरेज मार्क्स दो, मतलब दोनों मार्क्स ऐसा है कि श्योरिटी नहीं है किसी एक में किसमें एक में होगा, तो मुझे दोनों से अप्लाई करना है, तो क्या मेरे पास ये ऑप्शन रहेगा या फिर मैं सिर्फ किसी एक को ही मुझे छोड़ना पड़ेगा?
ठीक है, हम्म हम्म नहीं नहीं, बिल्कुल फॉर्म फिल कर सकते हैं, बिल्कुल। आपसे जस्ट पहले ये जो आशीष कह रहे थे कि मेरी वाइफ ने जो जीरो फाइव का कर दिया है, अब आप सोचिए, आप अपना एग्जाम्पल ले लीजिए परफेक्ट। आपने बोला कि सर मैं zero five, zero four, zero five दोनों से एलिजिबल हूँ, ठीक है, मान लेते हैं कि आप एलिजिबल हैं दोनों, ठीक है।
हम्म।
अब मैंने इनको क्या बोला कि मैं कैसे मान लूं कि आप केवल जीरो फाइव के लिए एलिजिबल हो, भाई कोई बच्चा जीरो फाइव का परचेज कर ले, वो तो ओपन हो गया, अब वो कह रहा है हम जीरो फोर वाला भी दे दीजिए, तो ऐसे तो अगर हम लोग करने लगेंगे तो पॉसिबल नहीं है, पहला चीज़। दूसरा चीज़, हाँ आप दोनों का पेपर कोड का पेपर दे सकते हैं जब, क्योंकि आपको CUET का फॉर्म फिल करना, जब आप CUET का फॉर्म फिल करोगे तो दोनों पेपर कोड दे सकते हो आप, ठीक है।
नहीं सर, हम एग्जाम देने के बाद हम ड्यू का फॉर्म फिल करेंगे, ड्यू का जो सेल्फ
आप पहले CUET का पेपर देंगे
हम्म।
और जब स्कोर आएगा तो आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि मेरा एवरेज आ रहा है कि ज़्यादा आ रहा है।
मतलब हम ड्यू से सिर्फ एक पेडोलॉजी में अप्लाई कर सकते हैं।
हाँ, आप CUET का पेपर पहले देंगे तो फोर और फाइव का पेपर दे दिए, स्कोर आ गया, स्कोर देख के आपको आइडिया मिल जाएगा मेरे को किसमें एडमिशन मिल सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब डीयू का महीने भर बाद फॉर्म फिल होगा तो वो वाला सब्जेक्ट चूज कर लीजिएगा,
Okay sir, thank you.
ठीक है। और इस पे अभी से परेशान मत होइए, आपको फोर और फाइव दोनों देना, दोनों के लिए ढंग से प्रिपेयर करके पेपर दीजिए, ठीक है, अगर आप दोनों में एलिजिबल हैं तो, ठीक है।
Okay sir, thank you.
hmm Then I come to yes Aamir, yes please.
Hello, yes sir.
Ji Aamir.
Sir मैं आरआई के बारे में पूछ रहा था सर। मैं, मैं मेरा अभी ग्रेजुएशन कंप्लीट नहीं हुआ है सर, 2025 में फाइनल दूंगा मैं, तो उसका प्रिपरेशन क्या अभी से मैं स्टार्ट कर दूं?
Yes, why not.
उसके लिए क्या करना पड़ेगा सर प्रिपरेशन के लिए? अगर मैं बैच लूं या फिर कहाँ से क्या, मुझे कुछ आइडिया नहीं है।
अच्छा अच्छा, देखिए Delhi Bytes पर ना आर आई ई एक इकलौता ऐसा कोर्स है जिसका कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको ऐप में ही मिल जाएगा, तो खुद से गए ऐप में जाके ले लीजिए, ठीक है।
ओके सर, आपका सर ऑफलाइन कोचिंग चलता है क्या?
तो कहाँ आना चाहते हैं? मेरे ऑफिस में आना चाहते हैं आप पढ़ने?
सर ऑफलाइन अगर चले तो।
तो आ सकते हैं, पच्चीस हज़ार रुपये फीस है मेरा।
गोरखपुर में है सर?
दिल्ली में, लखनऊ में, जहाँ भी आपको अच्छा लगे।
अच्छा, दिल्ली में भी है सर।
जी, तो आपको लगता है कि पाँच की जगह पच्चीस देना है तो आप आ जाइए, we don't have any problem. आपको गोरखपुर आना वहाँ भी आ जाइए, ना आपको अच्छा लगे।
सर, नहीं सर आप कहाँ पे पढ़ाते हैं सर?
यार Delhi Bytes आपको तीनों जगह मिल जाएगा, ठीक है। मैं कहाँ पर पढ़ाता हूँ वो आप छोड़ दीजिए, हो सकता है मैं तीनों जगह विजिट करता हूँ कभी कभी,
ओके सर।
ठीक है।
सर उसके लिए Eligibility क्या रहेगा सर, अगर मैं अगर आरआई का एग्ज़ाम दूँ तो?
हम्म
क्योंकि मेरा मैं बिहार से हूँ सर, एडमिशन मेरा।
तो आर आई की Eligibility के लिए आप Delhi Bytes पे यूट्यूब पर वीडियोस होंगे आर आई का, वो देखिए, ठीक है।
ओके सर, क्योंकि मैं बिहार से हूँ और एडमिशन भी मेरा बिहार से ही है सर, और मैं रहता हूँ दिल्ली में।
हम्म देखिए आमिर, आपको मेरी आवाज़ एकदम क्लियर आ रही है ना?
Yes sir.
आप मेरे को ठीक से देख भी पा रहे हो कि मेरा चश्मा वश्मा मैंने लगा रखा है,
Sir yes sir.
ठीक है। टी शर्ट में मेरा कलर दिख रहा है कि ऑरेंज और ये ब्लैक है।
Yes sir.
तो ऐसा है, जब आपको इतना क्लैरिटी है तो आप इस तरह के दुनिया में ना समय के साथ चलिए।
कि सर मैं क्या ऑफलाइन कर सकता हूँ।
यस।
जब तुम मेरे से डायरेक्टली ऐसे ही बात कर सकते हो तो तुमको ऑफलाइन के चक्कर में क्यों पड़ना है? जब मेरा ऑनलाइन ऑफलाइन से ज़्यादा बेहतर है, जब मैं सारी जगह पर एक साथ अवेलेबल हो सकता हूँ, तो फिर
ओके सर। इसका बैच का बैच कब स्टार्ट होगा सर?
आर आई ई का प्रिपरेशन क्लास नहीं कराते हैं हम लोग। आर आई का पूरा कंटेंट Delhi Bytes के ऐप में ही अवेलेबल है, वहीं वीडियो लेक्चर मिल जाएगा आपको, वहीं मॉक टेस्ट मिल जाएगा, वहीं नोट्स मिल जाएगा। वो हम लोगों का डे टू डे से वो नहीं रहता है, ठीक है।
Okay sir.
ठीक है, आर आई का Syllabus ऐसा नहीं है कि हम लोग उसमें बहुत एक्टिवली बच्चों को जो है रोज रोज गाइड करना पड़े, ठीक है। वो ऐप में सारा कुछ अवेलेबल है, नोट्स भी है, मॉक टेस्ट भी है, वीडियो लेक्चर भी है, और बहुत ज़्यादा फी भी नहीं है आर आई के कोर्स का, ठीक है। मेरा बस ये सजेशन रहेगा कि अगर आपको पेपर देना है और आपको परचेज ही करना है तो फिर आप पहले ही परचेज कर लो, क्योंकि उस पर वन ईयर का एक्सेस रहता है, ठीक है।
Okay.
तो अब उसको आप चाहे जनवरी में खरीदिए, चाहे सितंबर में खरीदिए, चाहे अक्टूबर में खरीदिए, तो जाके पहले ही ले लीजिए, ठीक है। ये चीज़ बस कह सकते हैं, ये एक एडिशनल पॉइंट है, पहला चीज़। और बाकी का जो Jamia का है, डीयू का है, बीएचयू का है, इन सब क्लासेस में हम लोग को बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व होना पड़ता है। अगर आप मेरे से यहाँ मेरे से डायरेक्टली कनेक्ट करके बात कर पा रहे हैं तो हमारी क्लासेज ऐसे ही चलती हैं जैसे यहाँ पर बात हो रही है आपसे, ठीक है,
Okay sir.
ठीक है। Okay, then I come to Asif. Yes Asif
Hello sir.
जी, आसिफ बताइए।
सर अ, मैं ये पूछना चाहता था कि
कि
JMI का CUET के अंदर आता है क्या
नहीं, Jamia का CUET से कोई लेना देना नहीं है, Jamia अपना पेपर खुद करवाती है, यही तो रीजन है पेपर स्ट्रक्चर शो कर रहा हूँ भाई।
या
Jamia का CUET से कोई लेना देना नहीं है,
JMI का एग्जाम अलग होता है?
ठीक है। नेक्स्ट कैंडिडेट, यस प्लीज, किसी और को कोई डाउट और क्वेरी? आसिफ आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है थोड़ी, ठीक है, I will catch you back later. हाँ, एनीवन एल्स, किसी और को कोई डाउट और क्वेरी? Yes Sebi, yes please.
Hello sir, अ, मुझे ये पूछना है कि मैंने बीकॉम ऑनर्स कर रखा है।
सर एक सवाल और पूछना था अ, कि Jamia की प्रिपरेशन करके।
हाँ बताइए। यस सेबी, यस प्लीज बताइए। हम्म, सेबी सिद्दीकी, यस प्लीज।
अ, सर मैंने ना बीकॉम ऑनर्स कर रखा है, पर वो किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट में ऑनर्स नहीं है। तो मतलब मैं इकोनॉमिक्स और मैथ्स के लिए एलिजिबल हूँ या नहीं?
अगर दो साल पढ़ रखा है तो एलिजिबल है,
दो साल नहीं पढ़ा है, मतलब दो सेमेस्टर में पढ़ा है।
दो साल या तो चार सेमेस्टर।
पर बीकॉम ऑनर्स कर रखा है।
तो बी कॉम के लिए कॉमर्स पेडागॉजी नहीं चूज कर सकती है ना, चाहे ऑनर्स कर रहा
कॉमर्स पेडागॉजी नहीं चूज करनी है, या फिर मैथ्स या फिर इकोनॉमिक्स।
कोई और ऐसा सब्जेक्ट चूज करिए जिसको आपने एटलीस्ट दो साल के लिए पढ़ा हो या दो, चार सेमेस्टर के लिए।
तो मतलब एलिजिबल नहीं है इसमें।
Technically yes, not eligible.
ठीक है, थैंक यू सर।
सेबी, लेकिन तुम डीयू में एलिजिबल हो जाओगे।
हाँ, मैं टीयू में एलिजिबल हूँ दोनों में।
हम्म, यही मैंने बोला, डीयू में आप एलिजिबल हो जाएंगे, ठीक है।
आरआई में भी एलिजिबल हूँ और आईपी में भी एलिजिबल हूँ, पर एक बार मुझे Jamia का पता करना था।
नहीं नहीं, Jamia में फिर एलिजिबिलिटी नहीं सेट बैठ रही है। जी।
सर।
सुरभि सिंह, अच्छा इन्होंने हैंड रेज कर, ओके हाँ। यस आसिफ, आप क्या कर रहे थे? प्लीज़ अपना हेडफोन निकाल लीजिए आसिफ, आपकी वॉइस ब्रेक हो रही है। <coughs>
जी सर, मैं ये कह रहा था कि Jamia की प्रिपरेशन करने के बावजूद डीयू का एग्ज़ाम और दोनों एग्ज़ाम एक साथ दे सकते हैं क्या?
यस बिल्कुल।
मतलब प्रिपरेशन एक को एक के अकॉर्डिंग पे करें और एग्ज़ाम दोनों में।
अच्छा ठीक है, आप ये कह रहे हो कि मैं JMI का प्रिपरेशन क्लास ज्वाइन कर लूँ तो क्या मेरा उससे डीयू में भी काम बन जाएगा और यूनिवर्सिटी में काम बन जाएगा? देखो यार, थोड़ा सा आप लोग बात समझिए, Jamia का पेपर स्ट्रक्चर ना टोटली अलग है दिल्ली यूनिवर्सिटी के पेपर स्ट्रक्चर से। कोई कोई आप लोग खुद सोचो ना, कोई बच्चा मान लो डीयू में लैंग्वेज का स्टूडेंट है, वहाँ पच्चीस क्वेश्चन संस्कृत का पूछ रहा है, पच्चीस क्वेश्चन हिंदी का पूछ रहा है, पच्चीस क्वेश्चन इंग्लिश का पूछ रहा है। Jamia में क्या पढ़ा रहे हैं? पचास क्वेश्चन मैथ रीजनिंग का, बीस क्वेश्चन साइंस का, बीस क्वेश्चन सोशल साइंस का, तो दोनों का टोटली संबंध ही नहीं है। तो लॉजिकली हम कंक्लूड कर सकते हैं कि आपको दोनों अलग अलग ज्वाइन करना पड़ेगा। एंड आप बिलीव नहीं करोगे, ये आपसे ज़्यादा ना हमारे लिए हेडेक हो जाता है अलग अलग ज्वाइन कराना, आ, क्योंकि कई बार होता है कहीं पर एडिक्वेट स्ट्रेंथ नहीं रहेगा, किसी में स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा हो जाएगा, आ, ये प्रॉब्लम होती है हम लोगों के साथ भी ऑफन। तो आपको यार पेपर स्ट्रक्चर देखना पड़ेगा और फिर उसी हिसाब से ज्वाइन करना पड़ेगा, ये किस में आपका सेट बैठ रहा है, ठीक है। इसीलिए तो थोड़ा समय से पहले आदमी को प्रिपेयर करते रहना चाहिए। हाँ, लेकिन एक बात जरूर है, कोई बच्चा Jamia के बैच में ज्वाइंड है तो उसको ना बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा फ्यूचर में। कोई भी सोशल साइंस, साइंस का कोई भी B.Ed का एग्जाम दे रहा है तो उसका अपर एज बहुत अच्छा खासा रहेगा। या फिर कोई भी ऐसा बच्चा है जो Delhi Bytes पर डीयू का C O Q P zero three वाला पेपर कोड चूज किया है, या Delhi Bytes पर C O Q P zero four वाला पेपर कोड चूज किया है, जो Delhi Bytes से प्रिपेयर कर रहे हैं स्टूडेंट, जो भी जीरो थ्री वगैरह वाला चूज किए हैं, तो उन लोगों को काफ़ी एडवांटेज मिलेगा, क्योंकि क्लासेस हम लोगों का उस सब में ढंग से करवाया जाता है। तो फ्यूचर में होता क्या है कि सोशल साइंस, साइंस, ये सब सब्जेक्ट ना आपको सब B.Ed के पेपर में कम से ज़्यादा देखने के लिए मिलेंगे। तो हाँ, उस तरह का आप स्ट्रेटेजी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। एंड वापस से मैं फिर रिपीट करना चाहूँगा, देखो कोई भी बच्चा अगर ऐप में कुछ परचेज करता है ना यार, उसको हम लोग एडजस्ट नहीं कर सकते हैं यार, मेरे हम लिटरली मेरे हाथ में नहीं है। अगर कोई बच्चा मेरे प्रिपरेशन क्लास में ज्वाइन किया है और उसने सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन में कुछ कंफ्यूज हो गया था कि लैंग्वेज के, कि वो लैंग्वेज का बोल के पे किया था, उसको सोशल साइंस वाले में ज्वाइन करना है, कोई दिक्कत नहीं है, एडजस्ट कर देंगे यार, नॉट अ प्रॉब्लम। किसी वो मैथ का पेमेंट किया था सर हमको जीरो थ्री वाले में एडजस्ट कर दो, कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि प्रिपरेशन क्लास में क्लासेस यहाँ पर चल रही है, मुझे पढ़ाना है तो वो एडजस्ट हो जाएगा। जब आप ऐप में जाके परचेज करते हो तो it's not in my hand, ठीक है।
sir
यस आसिफ,
सर Jamia से फिर डीयू में हो जाएगा?
अरे यार कौन सा सब्जेक्ट है डीयू में भी तो देखना पड़ेगा।
Jamia से डीयू का हो जाएगा फिर सर, मैंने Jamia का लिखा।
ठीक है मैं समझ गया, कौन सा डीयू में सब्जेक्ट है ये भी तो देखेंगे।
सब्जेक्ट।
भैया पहले जाके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखिए यार डीयू का, ठीक है, उसको Jamia से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, जाइए जाके पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखिए, ठीक है। ओके, एनीवन एल्स, किसी और को कोई डाउट और क्वेरी? Yes Zeenat Awan, yes please.
Sir क्या सब्जेक्ट भी मैटर करता है एंट्रेंस एग्जाम देने के लिए? अगर हम चूज करें, जैसे मेरा का इकोनॉमिक्स, पॉलिटिक्स और हिंदी दो तीनों से मैं कर सकती हूँ, तो इन तीनों में से मैं कौन सा करूँ जो परफेक्ट होगा?
कोई सा भी चूज कर लीजिए, एनीथिंग जो आपको टीचिंग सब्जेक्ट होना चाहिए, जो आपको टीचिंग पढ़ा का सब्जेक्ट चूज करना हो, कोई सा भी चूज कर लीजिए जिसमें आप एलिजिबल हो,
अच्छा, ऐसे मैटर नहीं करता ना कि ये सब्जेक्ट का?
कोई सा भी जिसमें आप एलिजिबल हो, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो, चूज कर लीजिए, ठीक है।
Thank you sir.
And by the way Zeenat, you have got a beautiful name, I hope you know that famous actress Zeenat Aman.
Thank you sir.
हाँ, she was very beautiful actually. <laughs> Then coming to Surbhi, yes Surbhi, yes please, Surbhi Singh ji. Surbhi Singh, आपने हैंड रेस कर रखा, माइक का बटन लगा होगा, उसको दबाइए, प्रेस करिए, अपने अधिकार का इस्तेमाल करिए। जी राजविंदर, राजविंदर कौर जी, राजविंदर
यस सर, नमस्ते सर।
नमस्ते। कैसे आना हुआ Delhi Bytes पर आपका इतने समय बाद?
सर मैंने एमए में एनरोल किया था तो B.Ed बीच में मैंने छोड़ दिया था सर।
अच्छा, तो कैसा लग रहा है आपको, कैसी हैं आप?
जी जी। जी सर, बहुत अच्छा लग रहा है, काफी टाइम बाद सर लाइव देख रही हूँ।
अच्छा, काफ़ी समय हो गया आपसे मुलाकात किए।
ऐसे आमने सामने ना। हाँ।
I remember meeting you in the seminar. तो राजविंदर, कैसे भटक के यहाँ, रास्ता कैसे भटक गई आप?
जी जी। सर मैं फॉलो कर रही थी सर, भटक नहीं गई। मैंने अभी मेरा एमए सर चल रहा है तो मुझे वही B.Ed का सोचा था सर, B.Ed में हुआ नहीं था तो एमए में एनरोल हुई तो सर फिर से मैंने इसलिए ज्वाइन करा B.Ed में। ये पूछने के लिए सर कि जैसे अभी मेरा एमए चल रहा है तो मैं B.Ed का एंट्रेंस दे सकती हूँ क्या?
अच्छा, तो आप एमए फर्स्ट ईयर में, सेकंड ईयर में हैं?
सर फर्स्ट है अभी तो मैंने Instagram पे भी सर पूछा था, बस थोड़ा क्लैरिटी के लिए मेरा रह गया था इसलिए।
अच्छा, नहीं तो आपने क, आपने कब एडमिशन लिया है?
सर मैंने अभी एडमिशन लिया था।
यार टेक्निकली तो अवॉइड करना चाहिए करना साथ में,
जी जी।
क्योंकि नेक्स्ट ईयर भी अगर आप करती हैं तो क्लैश करेगा उससे वो।
जी जी सर, इस यही सर यही बस यही थी।
हम्म, तो थोड़ा आई आई गेस आपको अवॉइड करना चाहिए राजविंदर। ठीक है, ठीक, okay, thank you Rajwinder.
Okay sir. Thank you sir. Nice to meet you sir, इतने टाइम बाद।
No, glad to listen you after a long time Rajwinder, and it was pleasure meeting you last time.
Same है।
Okay, all the best. Then I come to Surbhi. Surbhi, आपने हैंड रेज कर रखा, please switch on your mic.
हाँ जी सर, मैंने आपके ऐप से social science long social science BEd का परचेज करना था, गलती से पेमेंट करने में सर लैंग्वेज का पेमेंट हो गया, तो क्या करें सर उसके लिए?
जी। हम्म हम्म। अभी आपके हस्बैंड ने शायद पूछा था ना ये क्वेरी, आपके हस्बैंड ने पूछा था ना अभी नहीं शायद?
सर कुछ तो होगा ना, गलती से पेमेंट हो गया सर।
अरे एक मिनट, उन्होंने अभी पूछा था ना। अरे यस और नो।
जी सर।
हाँ, अब आप बताइए कि मैं क्या कर सकता हूँ, तो क्या कर दूँ बताइए, जो बोलेंगी जो संभव होगा कर दूँगा। आप बताइए क्या कर दें।
सर आपका मतलब क्या बोलते हैं सोशल साइंस का बीएड का क्लासेज मतलब उसमें अगर उसी पेमेंट से अगर ज्वाइन करवा देते तो।
देखिए पहली चीज़ तो हमारी कोई भी क्लास हमारे ऐप में नहीं होती है, ये बात आपको पता है?
यस सर, यस सर पता।
ठीक है, चलिए।
पहले पता नहीं थी बट अभी आपने थोड़ी देर पहले बोला ना तो पता चल।
अच्छा ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है।
जी
तो हमारी Delhi Bytes की प्रिपरेशन क्लास हमारे ऐप में नहीं होती, ठीक है, ये बात की तो क्लैरिटी है ना आपको, ठीक है।
जी जी।
हाँ, तो आप ऐसा कर दीजिएगा कि एटलीस्ट अगर आपको इस बात की क्लैरिटी है, जस्ट अ सेकेंड, हाँ यस, देखिए सुरभि सुनिए, आपने लैंग्वेज का परचेज के लिए आपको ये क्लियर है ना कि प्रिपरेशन क्लास हम लोग ऐप में नहीं होता, ठीक है, डन।
जी जी जी।
आपको सोशल साइंस का क्लास ज्वाइन करना है तो जो भी सोशल साइंस का फी है ना,
जी।
ठीक है, उसमें जो भी आपने लैंग्वेज का फी दिया है उसको सब्ट्रैक्ट करा दूंगा मैं,
ठीक है सर, थैंक यू सर.
ठीक है। ये
वैसे ज्वाइन कैसे करना है?
आप सुनिए, आप जाके व्हाट्सएप हैंडलर को मैसेज करिएगा कि मैम मुझे सोशल साइंस से क्लास ज्वाइन करना है।
आ, आपका क्लास? जी जी।
व्हाट्सएप हैंडलर का मैं नंबर टाइप कर दे रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है,
ठीक है।
ये उनका व्हाट्सएप नंबर, आप उनको मैसेज करिएगा कि मैम मुझे सोशल साइंस से क्लास ज्वाइन करना है, जो भी इंस्ट्रक्शंस वो बोलेंगे उसको फॉलो करिएगा, ठीक है।
जी जी।
तो फिर जो भी सोशल साइंस का फी होगा उसमें से टू ट्रिपल नाइन सब्ट्रैक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। ये एक पल को हो सकता है, वो भी प्लेटफॉर्म को लॉस में ही जाके करना पड़ेगा मुझे, क्योंकि फिर बाद में आप फिर आएंगे कि सर हमको सोशल साइंस का नोट चाहिए या ये चाहिए, ठीक है।
जी।
तो एटलीस्ट क्लास में रहेंगी तो वो एडजस्टमेंट पॉसिबल हो पाएगा। अदरवाइज कोई बच्चा जाके ऐप में ले लिया है ना, तो लिटरली बता रहा हूँ मेरे हाथ में नहीं है कि कोई बच्चा पे कर दिया है तो मेरे जेब में आया है। वो आप जब ऑनलाइन पेमेंट करते हो तो वो सर्वर पर जाता है और वो it already takes time, I think three to seven days तो वो ऑलरेडी लेता है, और उसमें वो एटीन परसेंट टैक्स कट जाता है, सेवन परसेंट दुनिया भर का पच्चीस से छब्बीस परसेंट कट जाता है, ठीक है। तो उसको मैं चाह के भी एडजस्ट नहीं कर सकता हूँ, और मैं कर पाता तो मैं कर देता, ठीक है सुरभि। तो आप व्हाट्सएप हैंडलर को क्लास के लिए बोलिए, उसमें टू ट्रिपल नाइन आपको सब्ट्रैक्ट कर दिया जाएगा, ठीक है।
जी ठीक है।
एंड हाँ, मेरा भी आपको स्ट्रॉन्ग रिकमेंडेशन ही रहेगा कि प्रिपरेशन क्लास जो Delhi Bytes पर है वो अनमैचेबल होगा कहीं से भी, नोट्स में, मॉक में, वो that is part of our work, तो वो चल रहा है और वो इसीलिए सेपरेट भी रहता है। कुछ बच्चे ऐसा होता है कि रेगुलरली क्लास नहीं ज्वाइन कर सकते हैं और रोज नाइन पी एम पर अवेलेबल नहीं रहते हैं, तो वो लोग मॉक टेस्ट नोट्स वगैरह लेते हैं, इसलिए वो सेपरेट रखा जाता है, क्लास सेपरेट रखा जाता है, ठीक है।
Yes sir, yes, thank you.
तो आप व्हाट्सएप Handler को मैसेज कर दीजिए। बाकी कभी और कोई ऐसा दिक्कत रहेगा तो कल भी नाइन पी एम में मेरा सेशन है, कुछ है अगर सॉल्व नहीं होता तो आप मेरे को मैसेज कर दीजिएगा, मैं देख लूँगा, ठीक है।
Ji sir, thank you.
ठीक है, ओके, थैंक यू, बहुत सारी शुभकामनाएँ एंड बेस्ट विशेस। जी हस्बैंड वाइफ दोनों लोग एक एक करके हैंड रेज कर रहे हैं, हो गया, मैं समझ गया। जी आशीष बताइए। जी बोलिए। किसी और कैंडिडेट को कोई भी और डाउट और क्वेरी? Yes Hazra Wasi, yes please.
Hello sir, good evening sir.
Hello ji, Good evening. I hope आपका नाम मैंने ठीक प्रोनाउंसिएट किया है।
यस सर, ठीक है, हाजरा वसी।
हाजरा वसी, यस प्लीज। हाँ
सर मैं ना एमए सेकंड ईयर में हूँ, तो मुझे B.Ed के लिए प्रिपरेशन करना था, तो मैं क्या कर सकती हूँ?
यस, आप कर सकती हैं। कोई बच्चा फर्स्ट ईयर में है तो उसको अवॉइड करना चाहिए, आप कर सकती हैं बिल्कुल, आपको करना चाहिए, आप एलिजिबल हैं।
ओके सर, यही पूछना था। Thank you sir.
हाँ, कोई और कैंडिडेट किसी को भी Jamia से रिलेटेड कोई भी डाउट और क्वेरी, ठीक है, Jamia से रिलेटेड नहीं कोई भी और चीज़ से रिलेटेड कोई भी डाउट और query, otherwise I will be wrapping up the session, that will be all from my end, ठीक है। किसी भी और, हाँ यस यस प्लीज।
हेलो सर, एक और क्वेश्चन पूछना था कि एक्चुअली में सर ये इसके अंदर कहते हैं कि Jamia में एग्जाम मतलब रेगुलर होना चाहिए कोई भी कोर्स, पर मेरा जो है ग्रेजुएशन भी ओपन है और एम ए जो है वो भी मैं ओपन कर रही हूँ।
नहीं नहीं, ये कहते हैं, किसने कहा, ये किसने कहा आपसे कि ऐसा होना चाहिए?
ये क्राइटेरिया मैंने ऐसे यूट्यूब पे पढ़ा था कि किसी में रेगुलर होना चाहिए कि कोई ऐसी टीचिंग
अच्छा, यूट्यूब पर कौन पढ़ने जाता है? यूट्यूब पर क्राइटेरिया पढ़ने कहाँ जाते हैं लोग? यूट्यूब पर तो लोग वीडियो देखने जाते हैं।
मतलब हाँ यस सर, वीडियो देखा था।
अच्छा, तो जहाँ पर वीडियो देखा था उसी व्यक्ति से क्लियर करिए फिर।
नो सर, सॉरी सर।
नहीं, सॉरी वाली बात नहीं, आप खुद सोचिए ना, आप कह रहे हो कि मैंने वहाँ देखा था, उन्होंने हमको गलत बताया था, तो अब हम सही चीज़ कंफर्म करने यहाँ पर आए हैं, तो भाई ऐसे तो आप फिर झूला झूलते रहेंगी, ठीक है। कहाँ लिखा है ऐसा कहीं कि ये नहीं हो, कोई डिस्टेंस है तो नहीं एलिजिबल और ये, प्लीज़ आई डोंट थिंक कि देखिए प्लीज़ हजरा, अगर आप इस तरह की चीज़ों में इन्वॉल्व होंगी ना तो होगा क्या कि तुम हमेशा कंफ्यूज रहोगी मैं एलिजिबल हूँ कि नहीं हूँ, मेरा क्या चल रहा है नहीं चल रहा है।
Okay sir.
और होना क्या चाहिए, आपको फोकस करना चाहिए कि Jamia के पेपर का Syllabus क्या है,
यस.
ठीक है। तो आपका फोकस मतलब मुझे लगता है कि बनाए रखिए। And also I am not a spokesperson of any video और something, but I don't understand कि as far as teacher education is concerned, I don't understand why do people visit lot of videos and they come to me to cross check. अरे जो लोग ऐसा बता रहे हैं उनसे खुद क्रॉस चेक करिए। हाँ yes please, yes, next candidate, किसी और कोई डाउट और क्वेरी?
Yes Mohammad Imtiaz, yes please.
Yes sir. Sir Jamia B.Ed की तैयारी कब से करवाएंगे सर?
Jamia की प्रिपरेशन क्लासेस का डिटेल रिलीज कर दिया गया है, ठीक है, उसको आप देख लीजिएगा और उसमें जो भी डेट वगैरह मेंशन है अकॉर्डिंगली क्लासेस शुरू होंगी, ठीक है,
Yes yes sir.
ठीक है। हाँ, एनीवन एल्स, किसी और को कोई भी और doubt apart from Jamia, Jamia से हट के भी कोई किसी को कैंडिडेट को कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या? चलिए ठीक है, तो that will be all for this session. आप सभी लोगों को
Sir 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 अगर हम जामिया से जामिया का B.Ed का वो क्लास करते हैं उस उसके जरिए वो एमयू की भी तैयारी हो सकती है क्या?
एएमयू की yes yes why not, AMU में वो हेल्पफुल होगा कुछ हद तक।
जी।
दो एएमयू का पेपर स्ट्रक्चर अलग है, लेकिन श्योरली एएमयू में हेल्पफुल होगा,
जी सर।
ठीक, हाँ, Thank you.
Thank you sir.
तो that will be all for this session. सभी कैंडिडेट्स को मेरी बहुत सारी शुभकामनाएं। प्लीज़ आप सभी लोग जो है ये चीज़ समझिए कि देखो यार, मैं हिस्ट्री भी पढ़ाता हूँ तो थोड़ा सा एक एग्जाम्पल आप लोगों को वहीं से ले लेता हूँ। क्या होता था ना कि एक ज़माने में बहुत पहले जो है जिन लोगों के पास लैंड होता था वो लोग होता था कि जो सब कुछ कमांड एंड कंट्रोल करते थे, and they were the one who were the rich people, ठीक है। क्यों? क्योंकि लैंड से ही सारा कुछ होता था, जितनी भी खनिज है या फिर कोई भी क्या कहते हैं इकॉनमी एग्रीकल्चर थी, तो जितना भी एग्रीकल्चर प्रोडक्ट वगैरह है सारा कुछ जो है लैंड से ही होता था, ठीक है। तो लैंड की अपनी अलग वैल्यू थी और राजा को कहा जाता था कि भैया जो जितना भी लैंड है, तब प्राइवेट प्रॉपर्टी के कॉन्सेप्ट नहीं होता था कि ये मेरा ज़मीन वो आपका ज़मीन, ये सारी ज़मीनें राजा की हुआ करती थी, ठीक है। तो उस समय क्या होता था, जो लैंड ओनर्स होते थे ना वो एक्चुअल में जो है काफ़ी रिच हुआ करते थे। फिर एक समय के बाद ऐसा आया कि जो तमाम लैंड वैंड वाले हैं ना, बहुत सारे लोगों का गांव में मिल जाएगा पचास एकड़ सौ एकड़ है और खाने के लिए महंगे हैं, या फिर स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ कुछ नहीं है, क्योंकि खेती से उस लेवल का, खेती से बीस एकड़ खेत भी है और शहर में कोई पचास हज़ार रुपये कमा रहा है तो पचास हज़ार वाला ज़्यादा अच्छी लाइफ जी रहा है कंपेयर टू किसी के पास बीस एकड़ खेती भी हो। फिर वो चीज़ ट्रांसफॉर्म हो गया जॉब में, सिटी लाइफ में, तो जो लैंड की ओनरशिप थी वो ट्रांसफ़र हो गई एक तरह से कह लीजिए ब्लैक गोल्ड में, इंडस्ट्रियल एज में। ब्लैक गोल्ड कह लीजिए पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के रिगार्डिंग मैं बात कर रहा हूँ। फिर देखोगे कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का जो है एक अच्छा खासा वो रोल रहा, फिर जो IT sector, ये सारी चीज़ों का रोल रहा। ये जो इस ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में हम लोग जी रहे हैं ना, यहाँ पर वो व्यक्ति सब कुछ कंट्रोल करेगा, वो व्यक्ति राजा है, वो व्यक्ति बिलियनियर है, वो व्यक्ति सबसे ज़्यादा अमीर है और सबसे ज़्यादा वो मतलब कह लीजिए प्रभुत्व है जो इंफॉर्मेशन को कंट्रोल कर रहा है, because this is the age of information. Information की ही सबसे ज्यादा वैल्यू है और इसीलिए इस एज में फेक न्यूज, फेक इंफॉर्मेशन जैसी बातें भी शुरू हुई हैं, क्योंकि अब इंफॉर्मेशन का बहुत वैल्यू है। सूचना का ऐसा है कि उसको फेक करने का अलग मजा है, ठीक है। अब राजा वो है जिसके पास जितना ज्यादा इंफॉर्मेशन है, जैसे कि फेसबुक, फेसबुक का फाउंडर बिलियनियर है। क्यों? क्योंकि भैया तुमको पता भी नहीं है कि फेसबुक वाले के पास तुम्हारे पास कितना है, तुम्हारा कितना इंफॉर्मेशन है। गूगल, गूगल अपने आप में बिलियन कंपनी है, गूगल के फाउंडर बिलियनियर है। क्यों? क्योंकि भाई तुम चार बार पिज्जा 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 बोल दोगे ना, अगली बार यूट्यूब पर वीडियो देखोगे तो तुमको डोमिनोज पिज्जा और, और उसका क्या कहते हैं पिज्जा हट का ऐड आने लगेगा। ये आपको देखने के लिए मिल जाएगा। इसके बाद आप कोई भी फूडिंग का आइटम कुछ भी बोलोगे, कोई क्लोथिंग का आइटम बोलोगे, कोई शॉपिंग का आइटम बोलोगे, कोई मूवी का आइटम बोलोगे, तुमको उसका ऐड दिखने लगेगा। ये पावर है उनको इंफॉर्मेशन का, ठीक है। और एक समय क्या होता था, जिसके पास लैंड होता था वही मालिक होता था। अब है कि तुम्हारे पास कुछ नहीं है, केवल तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन है, then you are the rich, you are one of the richest to be exactly जो पॉइंट है। अब यहां पर मैं क्या कहना चाह रहा हूं, हमारे और आपके लेवल पर क्या बात लागू होती है कि बहुत केयरफुल रहिए किस तरह का इंफॉर्मेशन आप गैदर कर रहे हो। जो लोग जेन्युइन वे में आपको गाइड कर देंगे और आपका काम करा देंगे ना, वो लोग आपको रैंडमली यूट्यूब पर खाली टाइप के नहीं मिलेंगे कि वीडियो बना रहे हैं, ये अवेलेबल है, वो अवेलेबल है। वो उनका एक पार्ट ऑफ वर्क हो सकता है, वो उनका एक पार्ट ऑफ द जॉब हो सकता है, ठीक है। और वो आपको हमेशा आपको ऐसा देखने के लिए मिलेगा कि misinformation is often more informative to masses. जो इस तरह के फेक न्यूज होते हैं ज़्यादा तेजी से फैलते हैं, नेगेटिव न्यूज ज़्यादा फैलती है। तो मैं कितना भी कोशिश कर लूँ किसी स्टूडेंट को गाइड करने के लिए, समझाने के लिए, आपको भी इस बात पर दक्ष होना पड़ेगा। जैसे किसी को मैंने बोला कि आपने कोई गलत कोर्स परचेज कर लिया है, कुछ कर लिया है, क्यों कर लिया है? क्योंकि चाहे उनके हस्बैंड भी यहाँ ज्वाइंड हो, चाहे उनकी वाइफ भी ज्वाइंड हो, ये बहुत ज़रूरी है कि आपको ये ट्रूथ पता होना चाहिए कि आप टीचिंग सेक्टर में आ रहे हो, सिर्फ B.Ed की डिग्री लेने की बात कर रहे हो, आप डिटेल्स को ठीक तरह से समझ नहीं रहे हो, आपको बस लग रहा है कि ऐप में गया, पेमेंट कर दी, बस बात हो गया, एक बार पैसा दे देंगे तो अगले की जिम्मेदारी। हो सकता है कि आपकी भी वहां पर रिस्पॉन्सिबिलिटी कुछ हो, ठीक है। क्योंकि यार मैं इसलिए नहीं कह रहा हूं कि तुम Delhi Bytes पर आए हो, इसलिए क्योंकि तुमको टीचर बनना है और आप एक ऐसे टीचर कैसे हो सकते हो जहां पर आप ये छोटी छोटी चीजों पर आप अपना स्वयं अपनी दक्षता शो नहीं कर रहे हो, आपके स्वयं की दक्षता का प्रमाण नहीं देखने के लिए मिल रहा है। तो ये छोटी छोटी बातें बहुत काउंट करती हैं। तो इन्फॉर्मेशन के एज में आप इन्फॉर्मेशन कैसे गैदर कर रहे हो? मैंने ये नहीं कहा कि मुझे मत सुनो, मैंने ये भी नहीं कहा कि तुम दूसरे को मत सुनो, मैं ये कह रहा हूं कि दूसरे को सुनने के बाद एटलीस्ट खुद से भी एक बार रीड करो।
अदरवाइज आपको एक दिन कंफ्यूजन हो जाएगा कि यार मैं डिस्टेंस एलिजिबल हूँ कि नहीं हूँ, या कुछ नहीं हूँ, या क्या है। ये आदत डालना जरूरी इसलिए है क्योंकि आपको बहुत बड़ा वाला न कट जाए। सड़क पर तमाम सरकार के अगेंस्ट, इसके अगेंस्ट, उसके अगेंस्ट, चाहे कोई भी गवर्नमेंट हो, आदमी प्रदर्शन और सारा कुछ कर रहा होता है, नाइन्टी परसेंट लोगों को मुद्दा भी नहीं पता होता क्या चल रहा है। मैं क्या कहना चाह रहा हूँ कि एटलीस्ट अगर आप टीचिंग सेक्टर में आ रहे हो तो as a teacher, as a part of your job, ये आपसे एक्सपेक्टेड है कि थोड़ा सा आप समाज में थोड़ा सा आपका सेंस ऑफ, अ, एक, अ, अंडरस्टैंडिंग जो है ज़्यादा होनी चाहिए, एक सेंस ऑफ, अ, वर्किंग टेम्परामेंट आपका बेहतर होना चाहिए, तब आप दूसरे को गाइड कर पाओगे। अदरवाइज तो तुम बातें कर रहे हो बड़ी बड़ी समाज सेवा की और अंदर से बहुत लालची हो कि आता कुछ नहीं हमको, बस किस तरह टीचर का नौकरी मिल जाए, तो तुम क्या करोगे, पचास बच्चों का भविष्य खराब कर रहे होगे। एटलीस्ट किसी कंटेंट पर बात करिए तो be a well read person. पांच दिन से लगातार मेरा सेशन हो रहा है, पांच दिन से लगातार, उसके बाद भी तमाम बच्चे आते हैं इंस्टा पर, सर आप रिप्लाई नहीं कर रहे हैं। यार हर जगह अनाउंस्ड है, ओपन सेशन है, तुमको बी एड ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव पर बात करना है, क्यों नहीं ओपन सेशन में आके बात कर लेते हो? और वो सर मैं नौ बजे फ्री नहीं रहता। अरे तुम फ्री नहीं रहते तुम्हारे लिए मैं भी फ्री नहीं हूँ भाई। Why should I be free for you just because you pay a fee? No, don't pay, don't join. ठीक है, तो ये चीज़ आप समझिए, पांच दिन से लगातार, and you won't believe, since morning from like at very at ten A M and आपके इस सेशन में आने तक एट थर्टी पी एम तक continuously I have been driving whole of the day. कुछ ऐसा काम था कि whole of the day I have been driving from here to there to there, लेकिन मेरे को पता था कि नाइन पी एम पे सेशन है। करना इसलिए क्योंकि सिंस मैंने बोला है ये चीज़ करना है कि there is going to be a seven day session on account of teachers day, तो ये भाई हम लोगों का खुद से था कि नहीं करना है। तो वो आपको चाहे लग रहा है कि यहाँ सर बैठे हैं, there is lot of things that are that are going in my background, ठीक है। और जब मैं क्लास लेता हूँ, कोई बच्चा मेरे से पहले भी पढ़ा होगा, मैं गाइड करता हूँ, कुछ भी करता हूँ, मैं फिर टाइम नहीं देखता हूँ, ठीक है, क्योंकि अभी मेरी क्लासेस नहीं शुरू हुई हैं अभी इधर क्या कहते हैं बीएड वालों के साथ, तो बस थोड़ा जो भी समय है वगैरह है, otherwise right next to my office एक बीएड का स्टूडेंट है, उसका कुछ बर्थडे वगैरह होगा, तो आप लोगों के सामने ही बात है, मैं बीच में पॉज लिया था तो वो केक वगैरह सारा कुछ कि सर वो ऑफिस में ये केक है, ये कोल्ड ड्रिंक है और ये वो दुनिया भर की, सॉरी ये मेरे हाथ पे लग गया, कि केक है, कोल्ड ड्रिंक वगैरह है, सारा कुछ के लिए आके नहीं, इट्स नॉट लाइक अच्छा रुक जाइए खा ले रहा है, ठीक है यार, I can have that later on. And also I am saying you have to develop that thing. Even I was not that way. I literally have like uh, continuously mentored myself. So you have to mentor yourself. कि आपको गोल्स लिखने पड़ेंगे, प्रायोरिटीज लिखने पड़ेंगे और कंटिन्यूअसली वो डे टू डे आपके चैलेंजेस है उसको यार पीछे छोड़ना पड़ेगा। Otherwise every day some or the other day there is excuse. And हाँ, जब तुम रीड नहीं करोगे तो, तो तुम उतना ही कंफ्यूज रहोगे, उतना ही तुम भटके रहोगे और उतना ही तुमको जो है मोर और लेस आपको स्टूपिडिटी कम से ज़्यादा आपको घेर लेगी।
कि जाके आईपी में फ़ी पेमेंट कर दोगे, फिर आओगे बोलोगे आर आई में एडमिशन हो गया, अब क्या करें, अब क्या करें, क्योंकि तुम इतना डरपोक किस्म के आदमी हो कि तुम्हें अपने नॉलेज और कॉन्फिडेंस से भरोसा ही नहीं है कि मेरा एडमिशन हो रहा है, ठीक है तुम इतना फीस दे लेंगे तो क्या ही हो जाएगा, ऐसा कोई दिक्कत नहीं होगा। जैसे कल कोई कैंडिडेट बात कर रहा था कि मैंने आर आई में फीस दे दिया है और ये बात मैंने आईपी वालों को बता दिया है, ठीक है, अब आईपी वालों को बता दिया तो तुम्हारी बैंड बजा देंगे भाई। वो किसी कॉलेज में तुम ये बता दिए हो कि हम, वो खास करके प्राइवेट कॉलेज में जहाँ एक लाख रुपए फीस दिए हुए कि हम छोड़ के चले जाएंगे, वो सब पूरा कोशिश करेंगे आपको रोकने का। तो क्यों? क्योंकि बस डरे हुए हो। सही बात भी सुन के थोड़ी ना थोड़ी ना जरूरी थोड़ी तुम इंप्लीमेंट कर लोगे, और सही गाइडेंस भी थोड़ी ना ऐसा है थोड़ी ना कि आप ले लोगे, ठीक है। तो आपको ये चीज़ लिटरली देखना होगा और आपको अपना रिक्वायरमेंट भी देखना होगा। किसी बच्चे ने मेरे से बोला कि सर वो ऑफलाइन में क्लास होता है, क्यों? क्योंकि उसने ज़िंदगी भर वही कर रखा है, तो उसको कुछ नया चीज़ नहीं सीखना है। वो मेरे से बात भी कर ले रहा है, मेरी शक्ल भी देख ले रहा है, मेरे टी शर्ट का कलर भी पहचान ले रहा है, अ, लेकिन ऑफलाइन मेरे पास आके पढ़ना है। आ जाइए, कोई दिक्कत नहीं भाई, I don't have any problem. अब सर हमको आप ही से पढ़ना, मेरे से इंडिविजुअल पढ़ना है तो भाई तो फिर तुमको ढाई तीन लाख रुपए फीस देना पड़ेगा भाई एक महीने का, अगर इंडिविजुअल मेरे से एक घंटा चाहिए तो फिर तो आपको फिर वो चीज़ आपको समझ में नहीं आ रहा, तुमको लग रहा है कि अच्छा हमको सर के पास जाके पढ़ना है, ठीक है। द फर्स्ट, uh, बहुत पहले, ठीक है, I tell you like 2018-19 में हिस्ट्री पढ़ाने के लिए the first offer that I had got was it it was about seventy to eighty thousand rupees per month, ठीक है, हिस्ट्री पढ़ाने के लिए, and that I had left, ठीक है। तो उससे कहीं ज़्यादा का वैल्यू मैं क्रिएट करता हूँ अपने लाइफ में, ठीक है, तभी मैं ये बात कह रहा हूँ। एंड uh, आप भी कोशिश करिए कि आपका वैसा वैल्यू क्रिएट हो, इट्स नॉट लाइक कि बस रैंडमली चले आए कहीं से कुछ भी कम चल चल रहा है, ठीक है, things should not go that way. चलिए खैर ठीक है, so that will be all for this session. Thank you everyone and बहुत सारी शुभकामनाएं। So all the very best, good night. और कल हम लोग बात करेंगे टीचर एजुकेशन के regarding K V S, N V S, E M R S, D triple S B, T G T, P R T, इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। So good night all of you, best wishes, thank you everyone.